तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का Career Definer यूट्यूब चैनल पे और आज के इस धमाकेदार सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अपकमिंग एग्जामिनेशंस के लिए सिंपल और Compound Interest के जो सवाल बैंक एग्जामिनेशन में फ्रीक्वेंटली देखने के लिए मिलते हैं, उनका टाइप्स, उनका पैटर्न्स, उनका कैटेगरी, जो भी पॉसिबल एग्जिस्ट करता है वो सब कुछ आज के इस सेशन पे मैं कौशिक मोहंती आप सभी के साथ बारीकी से डिस्कस करने वाला हूं। अब very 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 good evening to everyone. जितने लोग सेशन को ज्वाइन करें सभी का हार्दिक स्वागत है आज के सेशन पे। उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी लोग मस्त होंगे, आपकी तैयारी बहुत ही ज्यादा जबरदस्त तरीके से चल रही होगी। कैसे हैं आप लोग, कैसे चल रही है तैयारी, एक बार कमेंट करके जरूर से बताएं। सब शानदार, सब जिंदाबाद, सब जबरदस्त है कि नहीं? तो रेडी है Crash Course जो हमारा कंटिन्यूएशन पे है, तो काफी मजेदार तरीके से हम लोगों ने सारे टॉपिक्स अभी तक कंप्लीट किए हैं। अभी तक हमने जो टॉपिक्स कंप्लीट किए हैं वो कह सकते हैं कि time speed distance, boat and steam और ट्रेन्स है। ये हमारा सिंपल Compound Interest का टॉपिक आज हम कंप्लीट करेंगे। उसके एक दिन छोड़ के जो आपका वेंसडे है वो मैं एक और टॉपिक कंप्लीट करूंगा, मैं आपको समय रहते बताऊंगा, आप उसके लिए टेंशन ना लीजिए। जो मुझे इंपॉर्टेंट लगेगा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में ज्यादा, तो मैं वही सेशन आपके लिए कंडक्ट करूंगा, आप उसके लिए बिल्कुल चिंता ना करें। तो कैसे हैं आप लोग, एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दो ज्यादा से ज्यादा, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग हमारे साथ जुड़ पाए। बच्चे हमारे साथ कनेक्ट हो रहे हैं क्या? कनेक्ट तो हो रहे हैं। एक बार जितने लोग हमारे साथ जुड़े हैं क्या सेशन को लाइक कर देंगे? इतना आप सभी से रिक्वेस्ट कर सकता हूं, और क्या इतना आप लोग मानोगे मेरे लिए? चलो, love you sir, love you. चलो Data Interpretation भी करवाओ, सब करवाएंगे, सब कुछ अपने समय में आएगा, आप उसके लिए बिल्कुल चिंतित ना हो, ठीक है। तो चालू करते हैं आज के इस लेक्चर को। मेरा नाम कौशिक मोहंती है और मैं आपको Career Definer यूट्यूब चैनल के साथ साथ अनअकैडमी में भी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पढ़ाता हूं। आप मुझे वहां भी फॉलो कर सकते हैं। ये मेरा अनअकैडमी का प्रोफाइल है, यहाँ मुझे फॉलो कर लीजिएगा। यहाँ पे आपके सारे के सारे जो क्लासेस हैं वो उनका कोर्स डिटेल्स आपको मेरे प्रोफाइल पे विजिट करते ही मिल जाएगा। एक इस साल आने वाले साल के लिए पूरे के पूरे जो कंप्लीट क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है वो मैंने जगरनॉट कोर्स पे कंप्लीट करवा रखा है। इसका पूरा रिकॉर्डेड आपको अवेलेबल मिल जाएगा। और अगर आप लाइव मुझसे पढ़ने चाहते हैं अगले आने वाले एग्जामिनेशंस के प्री के लिए, तो आप मुझसे 12 बजे कनेक्ट हो सकते हैं हमारे सक्षम बैच में, जहां पे आने वाले बैंक एग्जाम्स के प्रीलिम्स को टारगेट करके मैं सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवा रहा हूं। और साथ ही साथ जो निश्चय बैच है वहां पे इवनिंग 7 पीएम पे ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप आने वाले मेंस एग्जामिनेशन के लिए एक साथ तैयारी करना चाहते हैं। तो 12 बजे और 7 बजे प्री और मेंस के क्लासेस प्लस पे चलते हैं, तो इनका एक्सेस लेने के लिए आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा, जब आप सब्सक्रिप्शन लें तो पूरा का पूरा अमाउंट आपको पे करना नहीं पड़ेगा। अगर आप रेफरल कोड जहां पे आपको दिखाए वहां पे अगर इस रेफरल कोड का इस्तेमाल करें C D live, C D stands for Career Definer followed by live, इस कोड से आपको जो उस टाइम पे मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट चल रहा होगा वो मिल जाएगा। और जो भी वैलिडिटी एक्सटेंशन है या जो भी और डिस्काउंट, जो भी आपके ऑफर्स हैं वो इस कोड से आप अवेल कर सकते हो। एंड मेक श्योर कि जो अनअकैडमी में क्रेडिट पॉइंट्स है उनको भी आप रिडीम कर दीजिएगा, ताकि जितने पॉसिबल डिस्काउंट के आप लोग रियली में हकदार हो वो आपको मिल सके। बाकी ये जो भी Crash Course वगैरह हो रहा है, जो भी आपके मैं कंडक्ट कर रहा हूँ क्लासेस, उनके मॉक टेस्ट, सॉरी उनके PDF और साथ ही साथ फ्री मॉक टेस्ट मैं आपके Career Definer App पे आप लोगों को दे रहा हूँ। तो Career Definer App को इंस्टॉल कर लीजिएगा, उसमें आपको सारे के सारे PDF मिल जाएंगे और फ्री मॉक टेस्ट भी मिल जाएंगे।
एक फ्री मॉक टेस्ट आज हमने मॉर्निंग में दिया था आप लोगों को, उम्मीद करता हूँ टेस्ट आपने दिया। काफी अच्छे लेवल के टेस्ट में वहां पे आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट कंडक्ट करवा रहा हूँ। ऑल सेट, जो हमें इन्फॉर्मेशन पास करना था मैंने कर लिया। उम्मीद करता हूं बच्चे हमारे साथ अच्छे तादाद पे जुड़ चुके हैं और सेशन को लाइक और शेयर भी कर चुके हैं। सबसे पहले जब बात आती है simple interest और compound interest की, तो simple interest compound interest का कौन सा कैटेगरी का क्वेश्चन एग्जामिनर सबसे ज्यादा पूछता है? एग्जामिनर जब बात आती है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन की, हालांकि मैं आपको आज एंड तक जो लेवल लेके जाऊंगा वो प्री से आपके क्लर्क मेंस तक लेके जाऊंगा, और कैटेगरी इसका बड़ा सिंपल है, एक ही कैटेगरी है, वो क्या है कि एक क्वेश्चन में वो ट्राई करेगा सिंपल और कंपाउंड दोनों को मिला के दे, और उसमें क्या-क्या वेरिएशंस पॉसिबल एग्जिस्ट कर सकते हैं वो मैं बस, बस एक एक करके बारीकी से सब कुछ बताऊंगा। और कुछ ऐसे सवाल भी एग्जिस्ट कर सकते हैं जहां पे सोलो simple interest या फिर सोलो compound interest मिल सकते हैं। अगर आपको सोलो क्वेश्चन देखने के लिए मिले इनकेस, हालांकि रेयर चांसेस होता है, तो वो किस तरीके का दिखेगा वो भी आज के सेशन में आपको मिलेगा। और सिंपल कंपाउंड के मिक्स्ड क्वेश्चंस भी आपको देखने के लिए मिलेंगे, मतलब एक ही सवाल में सिंपल का और कंपाउंड दोनों का रोल है। लेकिन उससे पहले simple interest के लिए आपको करना क्या है, आपको जो भी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाएगा उसके लिए आपको बहुत इनडेप्थ को जाने की जरूरत नहीं, एक सिंपल से कॉन्सेप्ट से आप इसको कर सकते हो। सिंपल सा कॉन्सेप्ट ये कहता है कि जो पी यानी कि प्रिंसिपल आप लोग जमा करते हो उसके लिए बैंक आपको सर्टेन रेट ऑफ इंटरेस्ट देता है, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका परसेंटेज में होता है, और आप इसको पर्टिकुलर कुछ एक टाइम पीरियड के लिए इन्वेस्ट करते हो, और उस टाइम पीरियड के बाद उसी रेट को उस प्रिंसिपल के ऊपर लगा के बैंक आपको कुछ simple interest देता है। उस simple interest को अगर आप फॉर्मूला वाइज कैलकुलेट करना चाहते हो तो आप कर सकते हो P into T into R, यानी कि प्रिंसिपल टाइम और रेट का प्रोडक्ट डिवाइडेड बाय 100। लेकिन अगर आप इसी चीज को थोड़े अलग से देखो, अलग से देखो यानी कि अगर मैं आपसे कहूं कि मैं इस टाइम और रेट और 100 को अलग कर देता हूं, तो ये प्रिंसिपल इनटू आरटी इसको कहा जाता है, रेट और टाइम, और बाई 100 को क्या आपको पता है एनीथिंग बाई 100 क्या होता है? सर एनीथिंग बाई 100 तो परसेंटेज होता है। मैंने कहा बिल्कुल सही। तो प्रिंसिपल का आरटी परसेंट भी निकाल के मैं simple interest दे सकता हूं। लेकिन सर पीटीआर बाई 100 तो अच्छा, इतना कंफ्यूज क्यों कर रहे हो? मैंने कहा कंफ्यूज नहीं, एक सिंपल सा लॉजिक है। अगर मान लो कभी आपको बोल दिया गया कि 8000 रुपए का प्रिंसिपल, ओके सर, अगर आपने 20% रेट ऑफ इंटरेस्ट में, ओके सर, 3 साल के लिए इन्वेस्ट किया है, तो आपको चीजों को वर्बली करना सीखना होगा। जब आप वर्बली सीखोगे तो इनका तीनों का गुणा एक साथ बटे में 100 जब लोगे तो थोड़े कंफ्यूजन हो सकते हैं। उन्हीं जगह पे थोड़े स्टेप्स को कट करने के लिए हम ये कहते हैं कि अगर सालाना आपको हर साल 20% का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है तो 3 साल में 20 20 20 करके 20 इंटू 3, जो कि आरटी प्रोडक्ट अपॉन वही परसेंटेज है, तो 20% इंटू 3 यानी कि आपको 60% का इंटरेस्ट मिला होगा। किसके ऊपर? आपके दिए हुए सम यानी कि 8000 के ऊपर। 8000 का जो 10% है वो 800 होता है, तो जो 60% होगा वो 800 का 6 गुना यानी कि 4800 होगा। तो वर्बली क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए ये आरटी वाला मेथड आपको हेल्प करता है। क्या ये पहला point each and every individual को क्लियर है? एक बार मैं, आप प्लीज एक्टिव रहिएगा, ठीक है, हम थोड़ा मोमेंटम गेन करके जाएंगे, ठीक है, थोड़ा एक्टिव रहिएगा प्लीज। मैंने सिर्फ इतना ही बेसिक बताया, सीधा चलते हैं। अब compound interest के कॉन्सेप्ट में क्या जानने हैं। अब compound interest एक बहुत बड़ा चीज है, उसको मैं एक ही स्लाइड में रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, बट आपको जितने चीजें सही में एग्जाम ओरिएंटेड चाहिए मैं सिर्फ आपको वही बताता हूं। जब भी सिंपल और कंपाउंड के मिक्स्ड क्वेश्चंस आते हैं, हालांकि जो कॉन्सेप्ट है वो सोलो क्वेश्चन मैंने कंपाउंड का रखा, वहां मजा आएगा, स्टार्टिंग में बोर हो जाओगे आप। तो जो आपके कॉम्बाइंड क्वेश्चन होते हैं सिंपल कंपाउंड में, मैक्सिमम क्वेश्चन में हम इफेक्टिव रेट ऑफ इफेक्टिव या फिर ओवरऑल इंटरेस्ट से ही क्वेश्चन को सबसे अच्छे तरीके से सॉल्व करते हैं। इफेक्टिव और ओवरऑल इंटरेस्ट सर मैं समझा नहीं। जैसे सिंपल के केस में आपको बोलता कि सात परसेंट के हिसाब से तीन साल के लिए कितना होता, तो तुम कहते कि सर सात या इक्कीस परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। यही होता है उसका ओवरऑल या फिर इफेक्टिव परसेंटेज जो इंटरेस्ट मिलता है। आठ परसेंट के हिसाब से अगर बोलूं चार साल, तो तुम कहोगे कि सर आठ चौके बत्तीस परसेंट का सिंपल, ये मैंने हेडिंग लिखा है सिंपल। नौ परसेंट के हिसाब से अगर आपको छह साल के लिए इन्वेस्ट करना है तो आपको चौवन परसेंट का। इस तरीके से सिर्फ आपको रेट टाइम को मल्टीप्लाई करना है। बट जब बात आती है कंपाउंड की, तो यहां पे जो इंटरेस्ट है वो प्रिंसिपल पे नहीं मिलता, यहां पे इंटरेस्ट अमाउंट के ऊपर मिलता है। अमाउंट क्या है? जब आप बैंक में कोई प्रिंसिपल किसी भी रेट ऑफ इंटरेस्ट में किसी भी टाइम पीरियड के लिए जमा करते हो तो जो इंटरेस्ट आता है बैंक आपको आपका प्रिंसिपल के साथ अपने इंटरेस्ट को लौटाता है। मतलब जब आप प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों को जोड़ोगे, जो पैसा आप घर लेके आओगे उसी को अमाउंट कहा जाता है। और आपका compound interest का डेफिनेशन है कि वो हमेशा इस अमाउंट पे लगता है, लेकिन simple interest का डेफिनेशन है वो हमेशा प्रिंसिपल पे लगता है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट। अगर compound interest अमाउंट पे लगता है, मतलब यहां पे, और ऐसा नहीं हो सकता कि सात परसेंट एक ही सम के ऊपर लगे, फिर सात परसेंट उसी प्रिंसिपल, सात परसेंट उसी प्रिंसिपल, इसीलिए तीन बार सात परसेंट एक ही प्रिंसिपल के ऊपर लगा था, इसीलिए आप कॉन्फिडेंटली सात परसेंट तीन बार इक्कीस परसेंट बोल दिए। बट जब बात आती है compound interest की, तो अगर आपका दस परसेंट का इंटरेस्ट लगना है तो दस परसेंट इंटरेस्ट लगने के बाद जो अमाउंट बना होगा उसके ऊपर आपको और दस परसेंट का इंटरेस्ट लगाना है। ये इंटरेस्ट लगने के बाद जो इंटरेस्ट टोटल अमाउंट बना होगा उसके ऊपर और दस परसेंट लगाना है। ऐसे करते करते जब आप एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक परसेंटेज चेंज करते हो, तो जो इफेक्टिव या फिर ओवरऑल परसेंटेज चेंज जानने के लिए जो मेथड हम इस्तेमाल करते हैं, सबसे अच्छा मेथड है एबी मेथड। हालांकि मैं रेशियो, सक्सेसिव सब कुछ बताऊंगा, लेकिन जो हमें चाहिए सबसे ज्यादा मैं उसी की बात कर रहा हूं। जैसे कि दस परसेंट के ऊपर दस परसेंट लगाना मतलब दस प्लस दस दो बार, और दोनों का प्रोडक्ट इनटू का बाई का हंड्रेड। ये आप सभी को याद होगा कि दस प्लस दस बीस होता है, ये आपके पास एक होता है, तो ये इक्कीस परसेंट का है। सिमिलरली आप सभी को पता है कि अगर मैं बीस परसेंट का दो साल के लिए आपको कंपाउंड में इंटरेस्ट कितना है पूछता, तो बीस के ऊपर बीस लगेगा, तो plus twenty plus twenty plus twenty into twenty divided by hundred. तो ये जब आपका कैलकुलेट होगा तो ये चालीस और ये चार, फोर्टी फोर परसेंट। सिमिलरली अगर मैं आपसे तीस परसेंट का दो साल पूछता तो तीस प्लस तीस प्लस तीस इंटू तीस बटे में सौ, ये आपके पास नौ है, ये आपके पास सिक्सटी है, तो ये आपके पास सिक्सटी नाइन है। इसका भी ट्रिक है, लेकिन वो ट्रिक अभी बता के कोई फायदा नहीं है। अब मैं आपको कहना चाहता हूं कि अगर ऐसे है तो क्या-क्या आपको याद रखने हैं। सिंपल वाला चीज तो खत्म हो गया, रेट को टाइम से गुणा करो आंसर आ जाएगा। बट जब मैं compound interest की बात करता हूं तो आपको जो जो वैल्यूज याद रखने एक बार ध्यान से सुनना। आपको जो फ्रीक्वेंटली दिया जाता है वो रेट दस परसेंट का दिया जाता है। दस परसेंट अगर रेट में एक साल के लिए आपको इंटरेस्ट बोला जाए तो इंटरेस्ट दस परसेंट का आएगा। दो साल के लिए अभी हमने निकाला इक्कीस परसेंट का आएगा। तीन साल के लिए अगर आपसे पूछे तो थर्टी थ्री पॉइंट वन। हालांकि एक बार मैं इसको डेमो दिखा देना चाहता हूं। अगर आपको दो बार में दो साल में दस परसेंट के हिसाब से इक्कीस परसेंट का इंटरेस्ट कंपाउंड में मिल चुका है तो तीसरे साल इस इक्कीस के मिलने के ऊपर एक और दस आएगा। और इक्कीस के ऊपर दस कैसे निकालते हैं सर? ऑलरेडी इक्कीस आ चुका है, ऊपर और दस बढ़ाना है तो प्लस इक्कीस इंटू दस, जैसे सर आपने टेक्निक कहा था बाई हंड्रेड, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आपका डेसिमल गया ट्वेंटी वन बाई टेन, ये कितना हो जाएगा two point one, twenty one plus ten thirty one plus two point one, ये हो जाएगा आपके पास थर्टी थ्री पॉइंट वन। लेकिन इसको आपको मेहनत नहीं करना, इसको आपको रिमेंबर याद करना है। अगर मैं चार साल पूछूं तो आपको इतना याद रखना है forty six point four one percent, ठीक है। हार्डली आपको इतना तक जरूरत होगा, और इतना तक इसलिए कहा क्योंकि आपका कभी कभार चालीस परसेंट रेट में क्वार्टरली वो एक साल जब इन्वेस्ट करता है तो वो दस परसेंट चार बार इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है, तो ये इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ मैं और क्या वैल्यूज कहना चाहता हूं, रेट बीस परसेंट का तीन साल तक आपको याद रहना चाहिए। अगर बीस परसेंट में एक साल इन्वेस्ट किया गया तो बीस परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा, अगर दो साल इन्वेस्ट किया गया तो चौवालीस। सिमिलरली चौवालीस के ऊपर जब और एक बीस चढ़ाओगे तो तीसरे साल आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो सेवेंटी टू पॉइंट एट परसेंट है। इसके बाद मुझे भी याद नहीं है, इतने से मेरा काम बन जाता है, मतलब आपका तो आराम से बनेगा। रेट अगर आपके पास कुछ और है, मान लो थर्टी परसेंट, एक और थर्टी परसेंट तो आप निकाल ही लोगे। फिफ्टीन परसेंट का एक बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कभी कभार, तो फिफ्टीन परसेंट एक साल के लिए तो फिफ्टीन परसेंट है, कोई प्रॉब्लम नहीं। जब मैं दो साल की बात करूंगा तो दो साल में आपके पास जो हो जाएगा वो thirty two point two five percent है। अभी के लिए सिर्फ आप इतने वैल्यूज रखो, बाकी जो आपके गंदे गंदे परसेंटेज है, जैसे कि अगर आपका रेट सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट चल रहा हो या ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट चल रहा हो या एट पॉइंट थ्री थ्री परसेंट चल रहा हो, तो वहां पे हम ए बी तो नहीं लगाएंगे ऑब्वियसली इतने गंदे गंदे वैल्यूज में। वहां पे रेशियो का कैसे इस्तेमाल है मैं सवालों के अनुसार आपको करवाऊंगा। यहां तक क्लियर है तो आगे बढ़े, रेशियो ट्री मैं आपको बताऊंगा। यहां तक क्लियर है तो आगे बढ़े। अब मैंने सिर्फ इतने के ऊपर इसलिए फोकस किया क्योंकि आपको जो सवाल पूछे जाते हैं वो सिंपल कंपाउंड के मिक्स टाइप के आते हैं। देखो मैं ये उम्मीद करता हूं कि मेरे साथ यहां पे दो किस्म के विद्यार्थी जुड़े हुए होंगे। एक वो किस्म जिन्हों सिंपल कंपाउंड पूरा बढ़िया, पूरा बढ़िया नहीं मतलब उन्होंने पढ़ रखा है, वो बस रिवीजन और प्रैक्टिस के लिए आए हैं, तो वो हर एक क्वेश्चन को डिस्प्ले जब हुआ तो म्यूट मतलब साउंड पूरा कम कर दीजिएगा और अपना सॉल्व मतलब सॉल्यूशन निकालिएगा और फाइनली मेरे साथ टैली कीजिएगा। दूसरे कैटेगरी के वो स्टूडेंट जो इस चीज को हल्के हल्के फुल्के से जानते हैं लेकिन सीखना और अच्छे से चाहते हैं, वो अपना पेन पेपर पूरा ड्रॉप करके क्वेश्चन को डिस्प्ले होते ही एक बार पढ़ेंगे, फिर मेरे साथ सॉल्व करना चालू करेंगे या फिर देखेंगे ऑब्जर्वेशन। ठीक है। A sum becomes 29 times of itself when invested for 56 years at R percent simple interest. Find, sorry, per annum. Find the compound interest earned if rupees 80,000 is invested at R percent per annum when in when interest is कम। अरे भाई साहब पहले ही सवाल में हाफ ईयरली कैसे हो गया? अरे यार चलो ठीक है, एक ही सवाल में कुछ कॉन्सेप्ट सीख जाएंगे। चलो आप सभी के लिए अच्छा हो गया। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। जब बात आती है simple interest की तो आपका इंटरेस्ट प्रिंसिपल के ऊपर कैलकुलेट होता है, तो आप प्रिंसिपल को 100% ले लेना आंख बंद करके। पहला स्टेप क्लियर। जब उसने कहा कि आपका जो सम है वो 29 टाइम्स ऑफ इटसेल्फ हो गया है, मतलब अगर मैंने प्रिंसिपल 100% दिया तो वो 29 गुना हो गया, यानी कि वो 2900% का हो गया। जिंदगी में अगर कोई आपको इंटरेस्ट का डेफिनेशन पूछे तो आप उसको सबसे सरल भाषा में जो इंटरेस्ट का डेफिनेशन दे सकते हो वो ये है कि मैंने जब बैंक या कहीं पे कुछ पैसा इन्वेस्ट किया, जो एक्स्ट्रा आया वही मेरा इंटरेस्ट है। अगर मैंने 100% दिया था और टोटल मुझे 2900% मिल रहा है, तो इसी दौरान जो एक्स्ट्रा मिल रहा है 2800%, क्या वही simple interest है? हाँ सर। मेरा सवाल का उत्तर दोगे? हाँ सर। 2800% का इंटरेस्ट एक्यूमुलेट करने के लिए साल कितने लगे? सर साल 56। तो हर साल आपको कितना इंटरेस्ट मिला होगा? सर डिवाइडेड बाय 56 किया तो हर साल अगर मैं देखूं तो मुझे 50% का इंटरेस्ट मिल रहा है। बोलो हाँ या ना? कैंसिल करके आप इसको देख सकते हो। ये कौन सा एप्लीकेशन है? जैसे आप रेट को टाइम से मल्टीप्लाई करके इंटरेस्ट परसेंटेज में निकालते थे ना, रेट कितना है वो पता नहीं, लेकिन टाइम 56 साल है, गुणा करने पे जो इंटरेस्ट है वो 2800% है। मैंने उसी प्रिंसिपल को पकड़ा, लेकिन उसको नॉर्मली रूल ऑफ डिवीजन के हिसाब से किया तो रेट 50% का चल रहा है। यहां तक क्लियर है? मुझे पूछा है कि compound interest बताओ जो अस्सी हजार रुपए में मुझे मिलेगा अगर मैं आर परसेंट पर एनम, are तो वही है जो simple interest चल रहा है, मतलब आर का मान तो 50 आ चुका है। अगर मैं सालाना 50% के हिसाब से इन्वेस्ट करूंगा कंपाउंडेड हाफ ईयरली एक साल के लिए। अब देखो कंपाउंडेड हाफ ईयरली का सीन मैं आपको एक बार बता देता हूं। जो रेगुलर केस होता है वो रेगुलर केस आपका कंपाउंडेड एनुअली कहलाता है।
जहां पे पूरे साल के एंड में आपको इंटरेस्ट मिलता है after 1 year. But irregular case में एक इरेगुलर केस होता है कंपाउंडेड हाफ ईयरली। अगर हाफ ईयरली आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है, मतलब आफ्टर 6 मंथ्स अगर आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होता है, तो मैं आपसे एक सवाल पूछूं, हाँ सर पूछो, कि आपके एक साल में इंटरेस्ट कितने बार कैलकुलेट होगा? सर 6 महीने में एक बार, तो एक साल में 6 महीने 6 महीने दो बार आते हैं, तो 2 टाइम्स इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। अगर मैं 2 साल की बात पूछता तो सर 2 साल में 6 महीने 6 महीने 6 महीने 6 महीने 4 आते हैं, तो 4 बार इंटरेस्ट कैलकुलेट होता। 3 साल में इंटरेस्ट कितने बार कैलकुलेट होता? 6 बार इंटरेस्ट कैलकुलेट होता। यही नहीं, अगर आपसे पूछा जाए कि 2.5 साल में कितने बार इंटरेस्ट कैलकुलेट होता, तो सर 2 साल के लिए 4 बार और एक आधे साल के लिए एक बार, तो टोटल इंटरेस्ट 5 बार कैलकुलेट होगा। मतलब ये टाइम्स जानने के लिए आप इसका स्ट्रेट डबल भी कर सकते हो कि एक साल में 2 बार तो 2.5 साल में 2.5 का डबल 5 बार, 2 साल में 2 का डबल 4। लेकिन अगर मैं बात करूं रेट ऑफ इंटरेस्ट की, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो दिया जाता है क्वेश्चन में वो आपको पर एनम के हिसाब से दिया जाता है, मतलब एक साल के बाद। लेकिन जब तुमने ही इंटरेस्ट 6 महीने में एक बार लेना चालू कर लिया है तो वहां पे कुछ चेंज होगा? होगा। कैसा? कि अगर मुझे कमिटमेंट किया गया था कि एक साल में मुझे 20% का इंटरेस्ट दिया जाएगा, तो जब मैं 6 महीने में कैलकुलेट करने जाऊं, अगर वहां पे 20 लगा दूं तो प्रॉब्लम हो जाएगा, 20 और 20 40 हो जाएगा। तो वही प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए आपको अगर पूरे साल में कमिट किया गया है 20% दिया जाएगा, तो आधे साल में आपको 10% मिलेगा। मतलब हर 6 महीने में जो रेट आपका एनुअली चलना चाहिए उसका आधा आपको मिलता रहेगा। यानी कि 20% अगर आपको कमिटमेंट किया गया है पर एनम, तो आपको 6 महीने में 10% मिलता रहेगा। 30% अगर आपको प्रॉमिस किया गया है तो हर 6 महीने में आपको 15% इसका आधा मिलता रहेगा। 40% कमिटमेंट किया गया तो उसका आधा आपको 25%, 20% मिलता रहेगा। तो ये आपका रेट हाफ होता है और टाइम जो है, टाइम डबल नहीं होता, इंटरेस्ट कैलकुलेशन जो है वो जितने नंबर ऑफ टाइम्स होना चाहिए उसका डबल नंबर ऑफ टाइम्स होता है। अगर मैं उस बेसिस पे इस क्वेश्चन को लूं तो 50% जो है वो रेट पर एनम का था, लेकिन जब मैंने कंपाउंडेड हाफ ईयरली कैलकुलेट किया तो मुझे हर 6 महीने में 25-25% का इंटरेस्ट मिलेगा। बोलो हाँ या ना? 25% का इंटरेस्ट मुझे कितने बार मिलेगा सर? एक साल है, एक साल में इंटरेस्ट आपका हर 6 महीने में जब एक बार कैलकुलेट होगा तो 2 टाइम्स, 2 बार इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। और पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट करके जब मुझे 2 बार इंटरेस्ट मिलेगा तो ओवरऑल कितना मिलेगा? मैंने कहा कितना सर? अभी आपने कहा था प्लस पच्चीस प्लस पच्चीस प्लस पच्चीस इंटू पच्चीस बटे में 100 जब मैं कर दूंगा तो सर ये हो गया 50, ये six point two five, thirty one point, sorry आपके पास ये वाला हो जाएगा 56.25% का इंटरेस्ट। सर ये 56.25% का इंटरेस्ट किसके ऊपर मिलेगा? हालांकि इससे बेहतर मेथड है, लेकिन मैंने आपको जो मेथड सिखाया अभी मैं सिर्फ उसी के साथ स्टिक कर रहा हूं थोड़ी देर के लिए, फिर आपको अलग-अलग मेथड सिखा दूंगा। तो मैंने अगर अस्सी हजार रुपए दिए तो मुझे उसके ऊपर 56.25 मिलेगा, तो अस्सी हजार का 56.25% जब मैं निकालूंगा तो परसेंटेज के साथ दो जीरो कटे, पॉइंट के साथ दो जीरो कटेगा, पांच हजार का आठ गुना हो जाएगा आपके पास चालीस हजार, और 625 का दुगना होता है 1250, उसका चार गुना हो जाएगा आपके पास मेरे ख्याल से 5000, मेरे ख्याल से 45,000 आंसर आ रहा है क्या? ऑप्शन नंबर सी 45,000 इस सवाल का बिल्कुल सटीक उत्तर होगा। क्लियर? जल्दी से एक बार बताओ। तो यहां पे आपके पास जो आंसर होगा वो 45,000 हो जाएगा। आप में से बहुत से लोग जज कर दिए होंगे सर इतना टाइम लगेगा। भाई पहले ही सवाल में मैं चाहता नहीं था हाफ ईयरली आ जाए, बट आ गया तो उसको कैसे रोक सकता हूं भला, ठीक है। और इसी के साथ अगर इतना खर्चा मैंने मालिक कर ही दिया है तो आपको एक पॉइंट और बता देना चाहता हूं। एक और इरेगुलर केस होता है जिस केस को हम क्वार्टरली कहते हैं। क्वार्टरली में आपका जो इंटरेस्ट है वो हर तीन महीने के बाद एक बार कैलकुलेट होगा। अगर हर तीन महीने में एक बार तो एक साल में चार बार कैलकुलेट होगा। तो अगर आपको एक साल दिया जाता तो उसका चार गुना करके आपको चार बार इंटरेस्ट कैलकुलेट करना पड़ता। दो साल में चार, दो इंटू चार आठ बार, लेकिन आठ बार इंटरेस्ट मतलब समझ रहे हो। इसीलिए ही मैंने आपको कहा था कि दो साल तक ये बात नहीं जा सकता। जब आपका क्वार्टरली की बात आएगी तो हार्डली आपका जो टाइम है वो एक साल नहीं तो नौ महीना देगा। सर नौ महीना? मैंने कहा सर नौ महीना कैसे? दोस्त तीन महीने में अगर एक बार तो छह महीने में दो बार और नौ महीने में तुम तीन बार इंटरेस्ट कैलकुलेट करोगे। बोलो हाँ या ना? इसके लिए कोई रटना नहीं, कॉमन सेंस कॉन्सेप्चुअल अप्रोच में जाना, कुछ रटने की जरूरत नहीं। और जो रेट है, मैंने जो रेट आपको प्रॉमिस किया था वो तो साल भर में एक बार देने के लिए प्रॉमिस किया था, बट तुम अगर साल में मुझसे चार बार लोगे तो मैं अगर बीस परसेंट तुम्हें वादा किया हूं और मैं अभी अगर तुम्हें इंटरेस्ट साल में चार बार दे रहा हूं तो चार बार बीस देना अच्छा रहेगा क्या? नहीं ना। तो बटे में चार कर दूंगा तो हर बार कितना पांच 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 करके दूंगा। अगर मैंने प्रॉमिस किया है तीस परसेंट का तो चार बार अगर मैं साल में दूंगा तो बटे में चार, हर बार में साढ़े सात परसेंट दूंगा और हर बार मैं आपको दस परसेंट दूंगा। क्लियर? जो मुझे बताना था। अब मैं सवाल नंबर दो के पास जाता हूं, थोड़ा पानी पी लेता हूं, तब से कंटिन्यूअस में। अरे यार ये तो कट जा रहा होगा तो फिर क्वेश्चन ठीक है, मैं इसको थोड़ा एक जूम आउट कर देता हूं, मेरे ही हाथ में है वो चीज। एक सेकंड रुक जाओ।
मेरे ख्याल से अब क्लियर होगा, ज्यादा नहीं कट रहा। चलो हम क्यों एडजस्ट करें, चलो आंसर कर रहे हो, चलो स्टार्ट करें। A sum of rupees 20,000 becomes 32,000 in 12 years when invested in a scheme of simple interest. If the same sum is invested, मैंने कहा वो सब छोड़ो, पहले तो इसके बारे में बताओ। तुमने दिया कितना? सर हमने दिया 20,000। ध्यान से देखिएगा सारे क्वेश्चंस को। हाँ सर, ये 20,000 रुपए जो दिया वो 32,000 रुपए बन गया। मैंने कहा 32,000 रुपए बन गया, हाँ सर। तो जो एक्स्ट्रा मिला वही इंटरेस्ट है 12,000 का, हाँ सर। 12,000 का इंटरेस्ट प्राप्त करने के लिए कितना साल लग गया? 12 साल। तो हर साल आपको इंटरेस्ट कितना मिल रहा है? सर हर साल 1000 रुपए का इंटरेस्ट मिल रहा है। ये जो हर साल 1000 रुपए का इंटरेस्ट मिला होगा, आप मुझे खुद बताओ कि वो किसके ऊपर मिला होगा? सर वो 20,000 के ऊपर मिला होगा। 20,000 के ऊपर जब 1000 का इंटरेस्ट मिलता है तो वो कितना परसेंट होता है? तो सर जो 1000 है ना, वो 20,000 का जब मैंने परसेंटेज वाइज देखा तो कितना आया पता है? मैंने कहा कितना sir? Double zero double zero double zero double zero, sir ये 5% का इंटरेस्ट निकल के आ रहा है। मैंने कहा सर अब उसने कहा कि अगर वही सेम सम यानी कि 20,000 को अगर हम इन्वेस्ट करते हैं एक स्कीम compound interest में same yearly rate of interest यानी कि 5% में, और compound interest जो है वो ईयरली कैलकुलेट मतलब रेगुलर केस नॉर्मल केस है, तो मेरा जो अमाउंट बनता 2 साल के बाद वो कितना होता। अब देखो यहां पे ट्विस्ट है, मैं आपको सारे मेथड्स बताऊंगा लेकिन जरूरत पड़ने पे कहा था। एक आप जो मैंने मेथड बताया है उस मेथड के साथ जा सकते हो कि सर अगर सालाना 5% का इंटरेस्ट मिल रहा है तो 2 साल में 5 प्लस 5 प्लस 5 इंटू पांच बटे सौ जब मैं करूंगा तो ये 10 और ये 10.25% का इंटरेस्ट मिलेगा। सर दिया हुआ सम 20,000 है, उसी का जब मैं 10.25% निकालूंगा तो परसेंटेज के साथ दो जीरो पॉइंट को ये दो जीरो निकल लेंगे तो 1025 का डबल 2050 रुपए का इंटरेस्ट मिलेगा। लेकिन सर उसने इंटरेस्ट नहीं कहा, उसने अमाउंट पूछा और आपने अमाउंट का डेफिनेशन कहा है प्रिंसिपल में इंटरेस्ट जोड़ के, तो आपने जो दिया प्रिंसिपल 20,000 है, इंटरेस्ट जो है वो 2050 है, तो जो टोटल अमाउंट है वो 42,050 रुपए का बन जाए, ओ 22,050 रुपए का बन जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही उत्तर। लेकिन क्या ये वर्थ इट है? इसीलिए compound interest के वैरायटी ऑफ पैटर्न्स आपको जानने जरूरी है। जब बात डायरेक्ट अमाउंट की की जाती है तो वहां पे आप क्या कीजिएगा, कंपाउंड का नियम क्या है कि आपका पहले साल 5% बढ़ जाएगा, फिर जो बढ़ा हुआ सम होगा उसके ऊपर और 5% अगले साल बढ़ जाएगा। मान लो कि मैंने दिया 20,000, अगर ये कोई भी पैसा मैं पांच परसेंट में इन्वेस्ट करता हूं तो साल के बाद अगर वो पांच परसेंट बढ़ जाएगा तो क्या वो अपने ही सम का पांच परसेंट बढ़ के एक सौ पांच परसेंट बन गया होगा? हाँ सर, किसी भी सम को पांच परसेंट बढ़ाने से एक सौ पांच परसेंट बन जाता है। ये तो पहले साल के बाद हुआ होगा, दूसरे साल के बाद सर जो था वो और पांच परसेंट बढ़ के एक सौ पांच परसेंट बन गया होगा। अगर आप टेक्निकली साउंड है तो आप इसको पांच परसेंट को वन बाई ट्वेंटी से बीस से एक बढ़ा के इक्कीस लिख सकते हो, अगर नहीं हो तो पांच में कट करके भी जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, विद प्रैक्टिस हो जाएगा। जब मैंने डबल जीरो को डबल जीरो के साथ काटा और दो दो चार को यहां पे काटा तो ये पचास हुआ। इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस का पांच गुना जब मैंने किया तो ये हो जाएगा आपके पास टू टू जीरो फाइव, और इसमें एक जीरो जब हुआ तो मेरा डायरेक्ट अमाउंट निकला। क्या आपको फर्क पता चल रहा है? मैं सारे क्वेश्चन में डिटेल में सब कुछ बता दूंगा, आप चिंता मत करो, एक ही क्लास में सब कुछ कवर अप कर दूंगा। तो इस तरीके से आप डायरेक्ट अमाउंट तक भी पहुंच सकते हो सेम फंडा लगा के। अगले सवाल पे चले, ये रहा आपके सामने अगला सवाल, थोड़ा एक सेकंड ट्राई कीजिए। Start. The difference between simple interest and compound interest earned on a sum of rupees 2500 invested for two years is rupees twenty-five. Find the rate at which the sum was invested annually. मुझे रेट ऑफ इंटरेस्ट बताओ जिस रेट में आपका ये सम इन्वेस्ट किया गया है। अब मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूं। हाँ सर, आप सभी को पता है कि अगर आपको रेट दिया जाता है, गिवन होता है, तो आपको पता है कि उसी रेट को दो गुना करके simple interest में कितना परसेंट होता है वो पता चल जाएगा। उसी रेट का ऐसे आर आर करके आर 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 जो भी है करके आपको compound interest मिल जाता। और जब उनके डिफरेंस की बात करता वो परसेंटेज हमारे पास होता तो वो मैं फाइंड आउट कर लेता, लेकिन यहां पे रेट भी गायब कर दिया है। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं, मैं आपको ज्यादा कुछ इस पे फंसाना नहीं चाहता, मैं आपको एक सिंपल सा चीज कहना चाहता हूं, कॉन्सेप्ट भी बताऊंगा। बढ़िया जगह पे क्वेश्चन आया, हालांकि बहुत मस्त जगह पे आया। सबसे पहले कॉन्सेप्ट सीख लिया जाए, चलो कॉन्सेप्ट सीख लेते हैं। कॉन्सेप्ट ये कहता है कि आपका जो डिफरेंस बिटवीन simple interest और compound interest है जब इन्वेस्ट किया गया है वो दो सौ पच्चीस रुपए का है। अब आप पूरा का पूरा यहां पे मेथड लगाते सर कैसे, कि सपोज आप में से कितने लोग जानते हो कि जब आप एक सम को सिंपल में इन्वेस्ट ना करके कंपाउंड में इन्वेस्ट करते हो तो आपका जब अमाउंट के ऊपर इंटरेस्ट लगने लगता है तो वो इंटरेस्ट simple interest से ज्यादा रहता है। मतलब यहां पे आपको simple interest जो है वो कम रहता है और compound interest जो है वो ज्यादा रहता है। तो उसी सम पे जब compound interest कैलकुलेट करोगे और उसी सम पे जब simple interest कैलकुलेट करोगे तो उन्हीं दोनों के बीच का डिफरेंस को दो सौ पच्चीस कर सकते हो। वो इक्वेशन कैसे दिखाएगा एक बार दिखा दो, दिखा दो सर। आप में से कितने लोगों को पता चला कि simple interest में टू आर परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा आपको? हाँ सर। और compound interest में आर और आर में दो साल जब लगाऊंगा तो आर और आर टू आर हो जाएगा। इसको रखना आप सभी, मेंस में बहुत जरूर, बहुत ज्यादा जरूरत है, हर क्वेश्चन में लगता है। और आर स्क्वायर बाई हंड्रेड यानी कि इतना परसेंट का आपको इंटरेस्ट मिलता है। यहां तक क्लियर है? हाँ सर, पूरा बेसिक तरीका मैं आपको बताता हूं।
सर जो मैंने simple interest में इन्वेस्ट किया है वो कम होगा इंटरेस्ट और जो कंपाउंड वाला है वो ज्यादा होगा। तो कंपाउंड ये वाला जो इंटरेस्ट मैं निकालूंगा सर, मैंने कहा सर वो मैं किसका निकालूंगा पता है? मैंने कहा किसका? सर दिए हुए सम 2500 का। मैंने कहा ठीक है। और सर जो simple interest भी नहीं निकालूंगा ना, मैंने कहा वो भी किसका निकालूंगा सर? मैंने कहा किसका? 2500। और इन्हीं दोनों के बीच का डिफरेंस मैंने एरो ऐसा क्यों दिया? क्योंकि इस इंटरेस्ट से जब मैं इस इंटरेस्ट को माइनस करूंगा तो यही जो कंपाउंड और सिंपल में डिफरेंस आना चाहिए वो 225 का है। सर आपसे कुछ कहूं? मैंने कहा कहो। सर 2500 कॉमन ले लो। मैंने कहा ठीक है। सर ये वाला वैल्यू अंदर है two R plus R square by hundred minus ये वाला जो वैल्यू है अंदर चला गया यानी कि टू आर. और जब ये परसेंटेज परसेंटेज को भी मैं कॉमन लेता हूं तो परसेंटेज का मतलब बाई हंड्रेड होता है और आरएचएस में आपके पास 225 है। अब यहां पे आपके पास टू आर और टू आर कट गया और 2500 के ये डबल जीरो के साथ ये कट गया और 25 यहां पे कैंसिल करेगा इसको कितने बार? 9 बार। तो आपको दिखा कि R square by hundred is equal to nine. Yes sir, R square by hundred मैंने ट्रेडिशनली पूरा बता दिया तो कोई और मुझे नहीं बोलेगा सर बेसिक नहीं बताते वगैरह, सब बता रहा हूं। अगर आर स्क्वायर 900 है तो आर का दो मान एग्जिस्ट करता है, प्लस थर्टी और माइनस थर्टी। आर ठहरा रेट ऑफ इंटरेस्ट। अगर बैंक आपसे चार्ज माइनस थर्टी में करेगा मतलब आपसे ही पैसा ले लेगा, तो उसमें तो हो नहीं सकता, तो रेट जो है वो कितना आ गया? 30 का आ गया। लेकिन मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूं कि इस क्वेश्चन को मैं सबसे फ्रीक्वेंटली आस्क्ड कैटेगरी में डाल सकता हूं। बोलो हाँ या ना जल्दी। इस क्वेश्चन को one of the most frequent है, हालांकि आज बढ़ते ट्रेंड के साथ ये काफी लो लेवल हो चुका है जो कि क्लरिकल में भी स्थान नहीं पा रहा। पहले ये क्लरिकल का एक बहुत फेवरेट सवाल था, आज नहीं आ रहा, बट आने के चांसेस है। तो इस क्वेश्चन के लिए अगर मैं इतना समय लगाऊं तो नॉट वर्थ इट। ऐसे क्वेश्चन के लिए आप तुरंत क्या कर सकते हो, आप बस एक फॉर्मूला याद रखना। कैसे? कि जो दो साल में सिंपल और compound interest का डिफरेंस होता है वो पी आर बाई हंड्रेड का होल स्क्वायर के बराबर होता है। सर अगर ये मालूम कर दूं तो हो जाएगा? मैंने कहा हो गया। सर कैसे? डिफरेंस कितना था सर? 205। प्रिंसिपल कितना था सर? 2500। आर कितना था सर? वही तो कलेश है, तो आर बाई हंड्रेड। उसका क्या करना है सर? Whole square. सर मैंने काटा, मैंने कहा काटो। सर एक चीज दिखाऊं आपको? मैंने कहा सर जब ये आर बाई हंड्रेड का होल स्क्वायर कर दो तो दो आर बाई हंड्रेड आ जाएगा। मैंने कहा दो आर बाई हंड्रेड आ जाएगा। सर एक हंड्रेड तो ये कट गया, मैंने कहा 25 को तो ये काट दिया चार बार, मैंने कहा, और चार जब इधर आके मल्टीप्लाई हो गया तो ये कितना हो गया सर? ये दो जीरो इसके साथ 820, कुछ गड़बड़ है क्या? 225 है डिफरेंस, अच्छा 225 है डिफरेंस, ओके। तो जब ये आपके पास 225 इंटू चार हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा सर? ये हो जाएगा हमारे पास 900 और ये है हमारे पास आर स्क्वायर, और आर स्क्वायर अगर 900 है तो आर का मान कितना हो जाएगा सर? आर का मान हो जाएगा 30। मतलब आप सभी को ये फॉर्मूला याद रह गया और उसका रीजन भी बताया हूं, इसका रीजन यहीं पे है, आर स्क्वायर बाई हंड्रेड जो है इसी चीज के ऊपर ही वो चीजें डिपेंड है। परसेंटेज का एक 100 और ये 100 मल्टीप्लाई होकर आर बाई हंड्रेड का होल स्क्वायर बनाता है। तो जब भी जिंदगी में दो साल सिंपल कंपाउंड का डिफरेंस आएगा आप इसी फॉर्मूला को याद रखिएगा, आपका सवाल बनेगा।
आप में से बहुत से लोग ओवर एक्साइटेड कि सर अगर तीन साल आ गया तो मैं हूं, कहीं छोड़ के नहीं गया, आगे बढ़ो इस सवाल के पास। <clears throat> देखो और जो मेथड आप बोल रहे हो और कोई मेथड एग्जिस्ट नहीं कर सकता, क्योंकि सारे मेथड रेट के ऊपर स्टार्ट होते हैं, चाहे तुम रेशियो लगाओ या तुम ट्री लगाओ, ये सब शुरू होते हैं रेट से। और अगर उसने स्टार्टिंग से ही रेट मिसिंग कर दिया, इसीलिए आपको दिखाने का मतलब मकसद ही तो यही था, फॉर्मूला का इंपॉर्टेंस दिखाने के लिए मुझे पहले रेट को ही गायब करना पड़ा। अगर मैं रेट को गायब ना करके आपको डिफरेंस पूछ लेता रेट देके, आप तरह तरह के मेथड करते और आपको ये फॉर्मूला मुझे क्या बोलते पता है, सर अटवा रहे हैं, बेकार चीज है। इसीलिए मैं पढ़ाना जानता हूं कि किस सवाल को कैसे फ्रेम किया जाए ताकि आपको प्रॉपर आइडिया लग जाए। ठीक है, <clears throat> चलो सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा कहो। The amount received when rupees 1600 is invested at R percent per annum compound interest compounded annually for 2 years is 3600. एक आर, हमने दो सवालों में आर simple interest के केस में सीख लिया, कंपाउंड अभी थोड़ा बाकी था, सीख लेते हैं। सर अगर जो अमाउंट हम रिसीव करेंगे जब हम 1600 इन्वेस्ट करेंगे आर परसेंट पर एनम के compound interest में कंपाउंडेड एनुअली दो साल, तो हमारा जो होगा वो आपका 3600 बन जाएगा। हाँ। तो अगर हम simple interest में रिसीव करेंगे कितना, अगर हम बाईस सौ रुपए को आर माइनस ट्वेंटी, मैंने कहा इतना सवाल पढ़ के ही हम लोग बोर हो रहे हैं। मैं आपसे कुछ चीजें पूछ लेना चाहता हूं। आपको आज का सवाल नंबर एक याद है? सवाल नंबर एक नहीं, छप्पन दशमलव दो पांच कहां था उसके पास चलो। क्या ये आप लोगों को छप्पन कहां गया? अरे छप्पन भाई, छप्पन इतना जल्दी कैसे चला गया? क्या ये 56.25% वाला क्वेश्चन आपको याद है कि आपको 56.25% निकालना हो रहा था पूरे के पूरे दिए हुए किसका? सर पूरे के पूरे दिए हुए चालीस हजार का, वो इतना पांच हजार के आसपास आ रहा था, इसलिए ऐड करके। अगर मैं आपसे एक सवाल पूछता क्या कि मैंने चालीस हजार रुपए इन्वेस्ट किए, ध्यान से सुनिएगा, और उसको अगर मैं रेट कितने परसेंट से, पच्चीस परसेंट में दो साल के लिए इन्वेस्ट कर रहा हूं, तो मेरा compound interest और कंपाउंड अमाउंट कितना होगा? मैंने कहा कौन सा एक चाहिए, इस दोनों को हम सोलो निकाल सकते हैं। जब मैं इसमें सक्सेसिव वाला 25 प्लस 25 लगा के 56.25 करता हूं तो मुझे मैंडेटरी compound interest से जाना पड़ता है अमाउंट के पास। बट मैं आपको अभी सिखाने वाला हूं रेशियो वाला मेथड। रेशियो वाला मेथड बड़ा सिंपल है, आपको सिर्फ मुझे बताना है कि जो 25% है उसका मतलब क्या है। तो आप मुझे कहोगे सर इसका मतलब वन बाई फोर है। वन बाई फोर मतलब जब आप चार जमा करोगे एक बैंक में तो वो एक का इंटरेस्ट जोड़ के आपको पांच देगा, बस इतना लिखना है, प्रिंसिपल और अमाउंट। इसके पीछे का पूरा स्टोरी मैंने कंप्लीट वीडियो में बताया हुआ है छह घंटे वाले में। आज मैं सिर्फ to the point crisp revise करवाऊंगा। तो 25% का मतलब वन बाई फोर है, मतलब चार पार्ट का प्रिंसिपल अगर दोगे तो एक पार्ट का इंटरेस्ट के साथ ये पांच पार्ट बन जाएगा। आपको बस देखना है कि ऐसे कितने साल तक चलेगा। सर ऐसे दो साल तक, मतलब अगले साल भी आपका पैसा चार से पांच बना होगा। तो जब मैं पूछूं कि दो साल के बाद आपका पैसा कितने से कितना बना होगा, तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिएगा और मुझे बताइएगा कि सर हमारा पैसा सोलह से 25 बन गया होगा। मैंने कहा बात तो सही है। अगर मेरा पैसा 16 से 25 हो गया तो मेरा पैसा दिया हुआ जो था वो कितना है? सर वो तो चालीस हजार है। बोलो हाँ या ना। अगर 16 पार्ट चालीस हजार है तो एक पार्ट कितने का हो जाएगा? सर एक पार्ट आ जाएगा 16 दूनी 32, और ये 80 के साथ सर एक पार्ट आ गया हमारे पास 2500 का। अगर एक पार्ट 2500 है और उसने मुझे खाली अगर इंटरेस्ट पूछा होता तो मैं उसको खाली इंटरेस्ट कैसे देता? सर 16 से ये हो रहा है तो खाली आपका इंटरेस्ट 9 पार्ट का होता, तो 9 पार्ट का जो इंटरेस्ट है सर वो कितना होता? मैंने कहा कितना? सर 9 इंटू पच्चीस सौ, पच्चीस सौ इंटू नौ कितना होता है? सर पच्चीस इंटू नौ होता है दो दो पांच। अरे वो सवाल हमारा गलत था क्या? वो सवाल हमारा गलत था क्या? क्योंकि वहां पे इंटरेस्ट कितना आया था इसका 56.25% का इंटरेस्ट जो है वो कितना आया था? 4 से 5 हो रहा है, सब कुछ सही तो है। 16 से 25 9 पाँच दो दो पांच अस्सी हजार, क्या हो गया अस्सी हजार? ओहो वहां पे अस्सी हजार था क्वेश्चन पे। अच्छा तो ठीक है, हम क्वेश्चन को भी थोड़ा चेंज कर देते हैं जैसे कि हमारा आंसर उसी तरीके का हो। अगर हमारा दिया हुआ सम अस्सी हजार है तो 16 पार्ट अस्सी हजार हो जाएगा। हाँ सर 16 पार्ट अस्सी हजार हो जाएगा तो एक पार्ट आपके पास कितना हो जाएगा? सर एक पार्ट हो जाएगा हमारे पास पांच हजार। अगर एक पार्ट पांच हजार तो ये जो 9 पार्ट का इंटरेस्ट है वो कितना हो जाएगा? वो 9 इंटू, ये तो काफी आसान था आपका पास, चार हजार, ये पांच हजार है ना, तो भाई पैंतालीस हजार का इंटरेस्ट, काफी तगड़ा इंटरेस्ट ले रहे हो पैंतालीस हजार। और ओहो वो सवाल गलत था, हमने तो फिर किया, अच्छा अच्छा अच्छा, मैंने वहां पे क्वेश्चन गलत कर दिया था, कोई बताया भी नहीं। नहीं भाई, छी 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 छी, अच्छा हुआ पीछे आए, क्वेश्चन का गलती पकड़ा गया, हाँ या ना, कोई भी नहीं बताया था उस टाइम पे। तो 56.25% किसका निकालना था? अस्सी हजार का निकालना था। अस्सी हजार का 56.25% निकालते वक्त परसेंटेज के साथ दो जीरो कटेंगे, पॉइंट को ये दो जीरो निकलेंगे, पांच हजार इंटू का आ-, ओहो, तो ये जो पैंतालीस हजार था वो आपका compound interest था। और सब कुछ सही है यार, अरे सब कुछ सही है। उसने यहाँ पे compound interest पूछा था और हमारा पास जो compound interest है वो यहाँ पे भी 45 है। मुझे लगा अमाउंट पूछा था, सही है सही है, आप लोगों ने सही कहा था, टैलेंट है आपका। तो ये है पैंतालीस हजार। अगर आपको अमाउंट पूछा होता तो आप यहां से पांच हजार का मल्टीप्लाई करके एक दो पांच शून्य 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 कर सकते थे आइदर, और अस्सी हजार में पैंतालीस हजार जोड़ के। क्या ये चीज क्लियर है सभी को? ठीक है सर, ये चीज क्लियर है। मैं काफी आराम से बता रहा हूं क्योंकि मोमेंटम में जब पेस पकड़ूंगा ना तब मुझे और पकड़ नहीं पाओगे आप लोग। अब मैं इस सवाल के पास आ रहा हूं।
इस सवाल में एक गेम हो गया है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि अगर जिंदगी में मुझे ओके कभी 20% रेट ऑफ इंटरेस्ट में इन्वेस्ट करना होता दो साल के लिए, यहां पे कितने साल हैं? दो साल, तो क्या होता सर? 20% का मतलब वन बाई फाइव, मतलब अगर आपने पांच दिया होगा तो आपको एक इंटरेस्ट के साथ छह मिलेगा। अगर आप दो साल कह रहे हो तो दो साल में पांच से छह, पांच से छह होके आपका सम पच्चीस से छत्तीस बन गया होगा। क्या ये चीज क्लियर है? एक रैंडम एग्जाम्पल। अब इस क्वेश्चन के पास आओ। उसने कहा कि मेरा रेट ही मुझे मालूम नहीं है। अगर रेट ना हो तो भाई स्टार्ट कहां से होगा? मैं बताऊंगा। रेट ही मुझे मालूम नहीं है, लेकिन उसने कहा कि अगर मैं सोलह सौ रुपए इन्वेस्ट करूंगा दो साल के लिए तो ये छत्तीस सौ बन जाएगा। मतलब आफ्टर टू इयर्स जो आपका प्रिंसिपल है वो अगर आपने सच में सोलह सौ दिया होगा तो आपका जो अमाउंट है वो छत्तीस सौ बन गया होगा। क्या मैं आपसे एक सिंपल सा सवाल पूछ सकता हूं? पूछो सर। इन दोनों के बीच का रेशियो क्या है? सर डबल जीरो डबल जीरो, चार में काटोगे चार, चार में काटोगे नौ, तो क्या दो साल के बाद आपका ये रेशियो चार नौ हुआ है? हाँ सर। दो साल के बाद ये रेशियो यहां से यहां कैसे आया होगा? सर पहले साल कुछ से कुछ हुआ होगा, मैंने कहा। दूसरे साल कुछ से कुछ हुआ होगा और उन्हीं के प्रोडक्ट से ये हुआ होगा। मैंने कहा एक बार बताओगे, दो नंबर का प्रोडक्ट चार, कौन है वो? सर दो। दो नंबर का प्रोडक्ट नौ, तो कौन है वो? तीन। ये आपको समय रहते पता चल जाएगा कि चार का स्क्वायर रूट करना है दो, नौ का स्क्वायर रूट करना है, बट अभी मैं पहले पहले बार सिखा रहा हूं तो सीख जाओ। तो सर अगर आपका पैसा दो से तीन हो रहा है, मतलब आप जैसे यहां पे इंटरेस्ट कैलकुलेट कर रहे थे कैसे, जैसे स्टार्ट कर रहे थे बीस परसेंट, वन बाई फाइव, पांच में एक बढ़ा के छह, तो अगर मुझे पांच छह दिया होता तो रेट कैसे आता? सर एक का इंटरेस्ट पांच के ऊपर वन बाई फाइव ट्वेंटी परसेंट। आगे सिमिलरली यहां पे रेट कैसे निकालेंगे? सर एक का इंटरेस्ट दो प्रिंसिपल के ऊपर, तो एक बटा दो कितना होता है सर? पचास परसेंट। तो रेट हमारे पास कितना आ गया सर? रेट हमारे पास पचास परसेंट आ गया। आर उसने कहा कि मुझे simple interest बताओ जो मैं रिसीव करूंगा अगर मैं बाईस सौ रुपए जमा करूं, आर माइनस ट्वेंटी, आर पचास है तो पचास माइनस ट्वेंटी कितना होता है? Thirty percent. अब थर्टी परसेंट में simple interest आठ साल के लिए कितना मिलेगा? सर ये तो दो सौ चालीस परसेंट मिलेगा। मैंने कहा तो सर जो आपने पैसा दिया है बाईस सौ, उसी का दो सौ चालीस परसेंट निकाल दो। तो जब मैंने निकाला तो परसेंटेज के साथ एक जीरो एक जीरो कटा, बाईस इंटू चौबीस, तेईस का square five twenty nine minus one, five two eight followed by a zero, five two eight zero. अगर आप में से किसी का आंसर आया option number B, hats off, keep it up, गजब, जबरदस्त चल रही है आपकी तैयारी। आगे बढ़ो, अब, अब और मैं कुछ भी स्लो डाउन नहीं करूंगा, अब पूरा मोमेंटम रेडी। सेशन को लाइक और शेयर कर दिया, अब और नहीं रुकेंगे, चलो जल्दी।
Aman lent rupees 6000 at 30% compound interest per annum for 3 years, 3 साल। What is the difference between the interest earned by the man in the second year only? Sir आप मोमेंटम लेने तो दो, जब थोड़ा गया था आपने ज करके सेकंड ईयर ओनली कर दिया। And the interest earned by the man in the third year only. काफी नन्हा सा सवाल है सर, कैसे? अगर आपने 30% के हिसाब से इन्वेस्ट किया होगा तो क्या मैं आपसे कैसे करोगे? आप मुझे मेथड का नाम बताओ, मैं आपको कहता हूं। सबसे पहले मैं आपको एबी मेथड दिखा देता हूं एक बार। अगर 20% होता तो काफी मजा आ जाता, बट स्टिल चलो। अगर मैं 30% में एक साल इन्वेस्ट करता तो 30% मिलता, 2 साल इन्वेस्ट करता तो 30 प्लस 30, 30 इंटू 30 बाई 100 करके 69% का इंटरेस्ट मिलता। और थर्ड ईयर में मुझे कितना मिलता सर? 69 पे जब मैं 30 का एबी लगाऊंगा, ज्यादा भयंकर नहीं है जितना आप सोच रहे हो, तो डबल जीरो कटने के बाद 69 इंटू 3 कितना होता है सर? 70 इंटू 3 210 माइनस 3 207 बाई 10 20.7। 20.7 में जब मैं ऐड कर रहा हूं 99 तो सर ये कितना हो जाएगा पता है? मैंने कहा कितना? 119.7। अगर ये भी याद रख लोगे तो रख लोगे, मुझे याद नहीं है, to be very honest and frank मुझे याद नहीं है। सर ये तो दो एक साल का है, ये तो 2 साल का है, ये तो 3 साल का है, लेकिन उसने मुझे पूछा कि डिफरेंस बताओ सेकेंड ईयर का। मैंने कहा हाँ, अगर पहले साल में 30% पा रहा हूं, लेकिन क्यूमुलेटिव डीआई जैसे पढ़े हो ना, 2 साल तक 69% पा रहा हूं, तो पर्टिकुलर दूसरे साल में मैंने कितना परसेंट इंटरेस्ट पाया होगा? 39%। 2 साल तक 69, लेकिन 3 साल तक ये आंकड़ा 119.7, तो कितना इंटरेस्ट पाया हूं सर? 50.7% का इंटरेस्ट पाया हूं। बोलो हाँ या ना। अगर 39% का इंटरेस्ट सेकंड ईयर पे है और थर्टी, 50.7 का थर्ड ईयर में है, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है सर? मैंने देखा तो 0.7, और ये सर आपके पास आ रहा है 11.7% का। मैंने कहा दिया कितना सर? 6000। 6000 का 11.7% कितना होता है सर? परसेंटेज के साथ 2 जीरो, पॉइंट के साथ 1 जीरो, सर ये 600 और ये 102, सर 702। किसी का आप में से 702 आंसर आया है? Option number D. Hats off के बेटा, गजब जबरदस्त चल रही है आपकी तैयारी। मजा आया कि नहीं एक बार कमेंट करके बता दो। There are lot of ways to solve this kind of question. क्या आप मेरे साथ थोड़ा समय अगर गुजारोगे तो इसको कुछ और मेथड में भी करके सीखना चाहते हो? पहले बताओ, अगर आप थोड़ा समय, भाई देखो तुम लोगों का एनर्जी नहीं रहता इसीलिए मैं जल्दी चला जाता हूं। अगर आप लोगों में एनर्जी है तो मैं और भी मेथड्स करके दिखाता हूं। रेशियो, प्यार है रेशियो से नहीं।
कैलकुलेशन में भी एफर्ट देना नहीं पड़ेगा। क्या आप ध्यान दे रहे हो मेरी बातों को? थर्टी परसेंट का मतलब तीन बटा दस, ए हे, तेरह का क्यूब यूज करना होगा। दस दोगे तो तेरह मिलेगा, तो दो साल में दस दोगे तो तेरह मिलेगा, तो मतलब अगर तुम सौ दोगे तो तुम्हें वन सिक्सटी नाइन मिलेगा। दो साल की बात कर रहा हूं, लेकिन दस तेरह करके जब तुम तीन साल तक इस प्रोसेस को चलाओगे तो ये हजार जो है वो टू वन नाइन सेवन बन जाएगा। बोलो हाँ या ना? अब मैं आपसे कहना चाहता हूं कि दो साल के बाद प्रिंसिपल अमाउंट हो या तीन साल के बाद प्रिंसिपल अमाउंट हो, प्रिंसिपल तो हमेशा सेम ही होना चाहिए। तो यहां पे अगर थाउजेंड है तो क्या इसको थाउजेंड करने के लिए इसको एक जीरो, इसको एक जीरो दे सकते हो? हाँ सर। तो क्या दो साल में यहां पे आपको सिक्स नाइंटी का इंटरेस्ट मिल रहा है और दो साल में यहां पे आपको वन वन नाइन सेवन पार्ट्स का इंटरेस्ट मिल रहा है, ये ईच एंड एवरी इंडिविजुअल को क्लियर है? हाँ सर। पहले साल में आपका जो इंटरेस्ट मिला होगा वो दस से तेरह हुआ होगा, यानी कि जिसको मैं कह सकता हूं कि हजार से तेरह सौ, यानी कि तीन सौ पार्ट का इंटरेस्ट। अरे सेम है, आज तुम्हें पता चलेगा कि रेशियो हो सक्सेसिव हो, सब सेम ही है भाई। कैसे सर? एक साल में तीन सौ मिलना था, दो साल के बाद इतना मिल गया, तो यहां से यहां थ्री नाइंटी जो एक्स्ट्रा मिला है वो सेकंड ईयर, और यहां से यहां जो आपका सात शून्य और पांच का मिला है सर वो है हमारा थर्ड। इन दोनों के बीच का डिफरेंस जो है वो कितना है सर? ये सेवनटीन और ये आपके पास एक सौ सत्रह पार्ट, यही मुझे निकालना है। निकालोगे कैसे सर? जो हजार पार्ट आपने यहां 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 नहीं जमा कर रखा वही छह हजार रुपए हैं, तो एक पार्ट छह के साथ ये कितना हो जाएगा? सात सौ दो। क्लियर? ठीक है, सबसे बेस्ट ट्री है सर। अब बाकी लोगों को भी लाइक हे हे ये कौन सा वाला बेस्ट है सर, तो वो बता ही नहीं रहे, ये सारे लोग बोल रहे हैं ट्री ट्री, सर आप चीटिंग कर रहे हो। अरे रुक जाओ जरा, थर्टी परसेंट का मतलब थ्री बाई टेन, यहां तक क्लियर है? ध्यान से सुनना, एक ही बार बताऊंगा, इसके बाद शायद और ट्री का इस्तेमाल अभी जल्दी और नहीं होगा। ध्यान से सुनेंगे। ट्री का स्टार्ट करने के लिए आपको सिर्फ जो थ्री बाई टेन का बेस है उस बेस को देखना है। बेस कितना है सर? बेस है टेन। अगर बेस टेन है तो बस मुझे एक बात बताओ कि आपका इस सवाल में जो मैक्सिमम टाइम है वो कितने साल तक जाना है? सर तीन साल। तो आप बस एक काम करना, जो बेस टेन है उसका तीसरा पावर यानी कि हजार पार्ट से इस सवाल को स्टार्ट करना। ठीक है सर, करूंगा। हजार पार्ट से जब आप स्टार्ट करोगे तो पहले साल आपको इस हजार के ऊपर थर्टी परसेंट यानी कि तीन सौ पार्ट का इंटरेस्ट मिलेगा। एक बार मैं आपको ठंडे दिमाग से दिखाना चाहता हूं, क्या ये चीज ईच एंड एवरी इंडिविजुअल को दिख रहा है?
दूसरे साल में जो आपको इंटरेस्ट मिलेगा वो हजार के ऊपर तीस परसेंट तीन सौ तो मिलेगा, साथ ही साथ इससे पहले जितने इंटरेस्ट मिले हैं उसके ऊपर भी तीस परसेंट मिलेगा। सर इससे पहले तो सिर्फ ये तीन सौ का इंटरेस्ट है, इसका तीस परसेंट क्या? मैंने कहा हाँ। सर तीन सौ का तीस परसेंट तो नब्बे होता है। मैंने कहा सही है। सर आपका मतलब है कि तीसरे साल हजार के ऊपर भी तीस परसेंट मिलेगा तीन सौ, और आपके कहे मुताबिक उससे पहले जितने इंटरेस्ट मिले सब पे तीस, इसका तीस नब्बे, इसका तीस परसेंट नब्बे और इसका तीस परसेंट सत्ताईस। मैंने कहा हाँ। तो सर आप सवाल मुझे क्या दिया है, सबसे पहले सवाल क्या दिया है उससे पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि पहले साल आपको तीन सौ का इंटरेस्ट मिल रहा है, दूसरे साल आपको तीन सौ नब्बे का इंटरेस्ट मिल रहा है, और तीसरे साल आपको सात नौ दो ग्यारह नौ बीस दो पांच सौ सात पार्ट का इंटरेस्ट मिल रहा है। क्या वो चीज ईच एंड एवरी इंडिविजुअल को क्लियर है? तीन सौ नब्बे पांच सौ सात, तीन सौ नब्बे पांच सौ सात, जो कि हमें हमेशा ये टोटल मिल रहा था जिससे ब्रेक करके जाना था। ट्री इकलौता एक ऐसा मेथड है जहां पे particular years second third fourth fifth वो आप डायरेक्ट निकाल सकते हो, और जो सेकंड ईयर और थर्ड ईयर का डिफरेंस है वही एक सौ सत्रह पार्ट जो है वही आपको निकालना है। अगर आपका दिया हुआ हजार पार्ट जो प्रिंसिपल अज्यूम किया वो अगर छह हजार है तो एक पार्ट छह के साथ ये वाला कितना हो जाएगा? क्लियर? इतना खर्चा हो ही गया मालिक, चिप्स ले ही लेते हैं। सर क्या ये जो पहला लाइन है ना ये आपका simple interest को रिप्रेजेंट करता है, और ये जो टोटल है ये आपका compound interest को रिप्रेजेंट करता है। और मेरे दोस्त अगर मैं पूरे compound interest से पहला लाइन ही हटा दूं simple interest, तो ये जो बाकी दिख रहा है ये वाला हिस्सा, ये वाला क्या है, वो है simple interest और compound interest के बीच का डिफरेंस। क्वेश्चन देखे हो ना, तीन साल में सिंपल कंपाउंड का डिफरेंस कितना आता है। इस सवाल में कितने पार्ट का आएगा, ninety, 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 two seventy और twenty seven, two hundred ninety seven parts का। इंटू सिक्स कर देना, आपका आंसर आपके सामने रहेगा। क्लियर? तो ये पूरा का पूरा मैंने धागा खोल दिया, हैप्पी हो गए ना भाई? और मुझे कोई ऑब्जेक्शन नहीं चाहिए, सवाल करो तुरंत, <clears throat> नो मोर ऑब्जेक्शन। ठीक है, फिफ्थ का एक बार एग्जाम्पल देना है <clears throat> भाई। चैनल का चैनल पता है बैंकिंग के लिए है, ठीक है। नासा वासा यहां से डायरेक्ट ज्वाइन नहीं होता, मैं पहले से बता दूं। आईबीपीएस, आरआरबी, एसबीआई इन्हीं की तैयारी करवाता हूं मैं, ठीक है। ये नासा वासा भेजना मेरा काम नहीं है, पहले तो मैं ये बता देता हूं आप लोगों को, ठीक है। फिफ्थ ईयर का <laughs> भाई मतलब चलो, मेघना had rupees 3000 with her. She invested rupees X at 30% per annum simple interest for 5 years and remaining sum at 50% per annum compound interest compounded annually for 2 years. If the total interest, remember my words, अगर आपको दोनों स्कीम में इन्वेस्टमेंट कितना परसेंट का ओवरऑल हो रहा है वो मालूम हो जाए और ओवरऑल भी पूरे के पूरे दोनों स्कीम में मिला के कितने परसेंट का इंटरेस्ट मिल जाए वो भी मालूम हो जाए, तो this is one of the most favourite question of examiner which you can tackle easily by applying alligation. 5 star question का लेवल 5 स्टार नहीं है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में इंपॉर्टेंस 5 स्टार का, इससे बेहतर क्वेश्चन कंप्लीट किया गया है ऑलरेडी। अगर कोई 30% पर एनम में 5 साल के लिए सिंपल में इन्वेस्ट करे तो उसको कितने परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा? 150%। किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। अगर आप बाकी का पैसा 50% के हिसाब से 2 साल के लिए इन्वेस्ट करो तो 50 प्लस 50 100, 50 इंटू 50 2500 बटे 100 25, 125% का इंटरेस्ट यहां। आपका स्कीम ए में पहले स्कीम में इतने का इंटरेस्ट मिल रहा है और दूसरे स्कीम में इतना। बस एक बात बताओ कि पूरा पूरी जो टोटल पे आपको इंटरेस्ट मिल रहा है वो कितने परसेंट? सर वो मैं कैसे मालूम करूं? मैं हूं ना सर, कैसे? क्या आपको जो टोटल इंटरेस्ट है वो 4050 रुपए दिख रहे हैं? हाँ सर। क्या ये जो टोटल 4050 रुपए का इंटरेस्ट मिला है वो पूरे पैसों पे मिले हैं? हाँ सर। क्या पूरा पैसा 3000 रुपए ही है? हाँ सर, 3000 रुपए जो थे वो मैंने इधर और इधर लगाए थे जिसके ऊपर ही आया है। तो 4050 रुपए 3000 का कितना परसेंट है बस वही देखो सर, ये 135% आ रहा है। मतलब अब हमें पता चल चुका है कि सर अगर मैंने कुछ हिस्सा 150% पाया होगा, कुछ हिस्सों में 125% पाया होगा और ओवरऑल जब मैं देख रहा हूं मैं 135% पा रहा हूं, इसका सिर्फ इकलौता निष्कर्ष आता है, इससे इसको माइनस करो, इससे इसको माइनस करो और इन दोनों के बीच का रेशियो बताओ। मतलब आपने जो पहला हिस्सा दिया है वो अगर 2 हिस्सा है तो जो दूसरा हिस्सा आपने दिया है वो 3 हिस्सा है। और सर उसने मुझे x पूछा और x हमारा पहला हिस्सा है, तो पहला हिस्सा कैसे निकालूं? यहां पे और यहां पे मिला के आपने जो 5 पार्ट दोनों पे लगाया है वही तो 3000 है। हाँ सर, अगर 5 पार्ट 3000 है तो एक पार्ट 600 है, तो जो पहला हिस्सा होगा वो 2 इंटू छह सौ के साथ 1200 रुपए बन जाएगा। इस सवाल का बिल्कुल सटीक उत्तर ऑप्शन नंबर सी। अगर आप में से किसी ने एलिगेशन अभी तक नहीं पढ़ा है, कंप्लीट नहीं किया और वो सोच रहा है कि वो इस क्वेश्चन को कैसे करे, तो आप ऐसे कर सकते हो। 3000 मैं पूरा नहीं सॉल्व करूंगा, बस दिखा दूंगा। 3000 में से अगर x रुपए यहां गए हैं तो बाकी के 3000 माइनस एक्स यहां दूसरे में इन्वेस्ट किए गए होंगे।
यहां पे आपको 30% में 5 साल में 150% का इंटरेस्ट मिला होगा और यहां पे आपको 50% के हिसाब से 2 साल में पूरा का पूरा 125% का इंटरेस्ट मिला होगा। यहां का इंटरेस्ट और यहां का इंटरेस्ट जब आप जोड़ोगे तो जो टोटल इंटरेस्ट है वो 4050 है। यहां से भी जब आप x का वैल्यू निकालोगे तो भी आपको 1200 मिल जाएगा। कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होनी चाहिए। अगला सवाल जल्दी से। Nikhil had rupees 8000 with him. He invested certain sum at 10% per annum simple interest for 5 years. He then added the amount received with the remaining. भाई आएगा ही आएगा, लिख के ले लो, ये लैंग्वेज आएगा ही आएगा पेपर में। हालांकि नंबर जो 9312 है थोड़ा खूबसूरत दे सकता है, बट लैंग्वेज इंपॉर्टेंट। निखिल के पास 8000 रुपए, उसने इन्वेस्ट किया कुछ सम 10% पर एनम के simple interest में 5 साल में, और उसने ऐड किया अमाउंट जो इसमें से रिसीव किया है और जो रिमेनिंग सम जो आपने है, रिमेनिंग सम बचा है उसको 40% के compound interest में, और उसने रिसीव किया 9312 का टोटल compound interest. तो अगर आपको पूछा गया है कि sum invested at simple interest कितना है तो आप क्या करोगे? सर मैं क्या ही कर सकता हूं, ये तो काफी घातक सवाल नहीं लग रहा? मुझे तो लग रहा है काफी घातक सवाल, क्योंकि उसने ही इन्वेस्टेड ए सर्टेन सम कर दिया। अगर उसने वहां का 10% 20% दिया होता तो बात कुछ अलग होता। हाँ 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 हाँ। चलते हैं, मान लेते हैं कि जो ये सर्टेन सम उसने इन्वेस्ट किया है, क्या उसको मैं 100x मान सकता हूं? हाँ सर, 100x को जब मैंने 10% पर एनम के हिसाब से 5 साल के लिए इन्वेस्ट किया तो इसका 50% यानी कि आपको 50x का इंटरेस्ट मिला होगा। हाँ सर। उसने क्या किया, he then added the amount received. Amount received मतलब आप कितना रिसीव करोगे सर? 100x में ये 50x जोड़ के 150x, और साथ ही साथ with the remaining sum, with the remaining sum कितना है सर? 8000 रुपयों में से अगर मैंने ऑलरेडी 100x दे रखा था तो रिमेनिंग सम जो है वो 8000 माइनस 100x है, और इन दोनों को मैंने अभी सर जोड़ दिया। मैंने कहा जोड़ने के बाद ये कितना आ रहा है सर? 8000। मैंने कहा हाँ सर, माइनस सौ एक्स प्लस एक सौ पचास एक्स तो प्लस का फिफ्टी एक्स। मैंने कहा सर इनको जोड़ने के बाद इस अमाउंट को और जो पिछला वाला है उसको, तो सर उसने अभी मुझे क्या कहा है पता है? मैंने कहा क्या, इस पूरे सम को 40% के हिसाब से 2 साल के लिए मैं इन्वेस्ट करूंगा और मेरा इंटरेस्ट इतना आ रहा है। सर अगर 40% के 2 साल के लिए इन्वेस्ट करेंगे तो plus forty plus forty plus forty into forty by hundred के नियम के अनुसार 80 और 16 96% का इंटरेस्ट इसके ऊपर मिलना चाहिए कि नहीं चाहिए? मैंने कहा सर इसी का 96% अगर आपके पास 9312 है, मैंने कहा हाँ, तो सर बताओ x का मान कितना है? मैंने कहा बताते हैं, टेंशन क्यों लो।
अगर मैं 16 में काटूं 6 बार, 16 में काटूं 5 बार 80, 131, 16 8 बार हो जाएगा आपके पास कितना 128 और ये हो जाएगा 32, 32 यानी कि 16 दो बार, 6 में काटूंगा तो 9 बार 54, 54 मतलब 42 यानी कि 7, 9700, 9700 से 8000 जाएगा तो 50x is equal to 1700। तो आपको पूछा गया है जो हमने simple interest में इन्वेस्ट किया था, अगर आपको याद हो वो तो 100x है, तो मुझे x के पास भी जाने की जरूरत नहीं, इसका डबल अगर आप कर दोगे तो 3400। क्या आप सभी को 3400 मिला है? ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही उत्तर। क्लियर? 8000 माइनस 5x क्यों होगा दो, 50x क्यों होगा दोस्त? आपके पास जो सम था आपने इतना इन्वेस्ट कर दिया था, हाँ सर, इतने के ऊपर इतने का इंटरेस्ट आया, हाँ सर, जो टोटल अमाउंट आया वो इतना है 100x plus इतना, इसी अमाउंट को आपने किसके साथ जोड़ा, जो आपके पास रिमेनिंग था। अब 8000 में से अगर आपने 100x दे रखा था तो आपके पास बचा कितना होगा, 8000 माइनस 100x ही तो बचा है, बिल्कुल सर ये ठीक है। It's not a question for not at all. किसने कहा ये आरआरबी क्लर्क का पेपर है, दिमाग घूम गया है क्या? ठीक है, 50x खाली इंटरेस्ट, हम्म, क्वेश्चन नहीं पढ़ते आप लोग। He then added the amount received. कल वाला सवाल को याद कर रहे हो क्या? कल या परसों हमने इंटरेस्ट रिसीव्ड किया था भाई, टाइप याद रख लोगे तो मैं कुछ नहीं कर सकता, मुझे माफ कर दो प्लीज। पक्का ना यही गलती हुआ है? पिछले जो हमारा कंप्लीट अरिथमेटिक का मैराथन था उसमें इस क्वेश्चन में इंटरेस्ट को जोड़ा गया था रिमेनिंग अमाउंट के साथ, एक बार कंफर्म करना। लेकिन यहां पे उसने पूरे अमाउंट को जोड़ा, तो टाइप मत रटो, फंस जाओगे। लैंग्वेज हर सवा-, हर क्षण बदलता रहता है। यस, ओ सॉरी सर, अरे सॉरी की क्या, हम जो सीखेंगे वही तो हमारे लिए बोन-, बोनस है भाई। गलती यहां हो जाए पेपर में नहीं। सर राजू ने इन्वेस्ट किया रुपीज एक्स एक्स स्कीम में for 2 years which offered simple interest at the rate of 18% per annum, and Shyam invested X plus 2500 in another scheme for same year. Sir 18% के हिसाब से 2 साल 36% मिलेगा, मैंने कहा। 30% के हिसाब से 2 साल कंपाउंड में 69 मिलेगा, मैंने कहा क्यों बोल रहे हो सर, इधर 18 रख दूंगा, मैंने कहा इधर 69 रख दूंगा, मैंने कहा सर एलिगेशन लगा दूंगा। भाई दो जगह पे रख के कैसे लगा दोगे, बीच वाला भी तो चाहिए। हाँ सर वो भी लगा दूंगा, मैंने कहा कैसे सर, मुझे टोटल इंटरेस्ट इतना मिल रहा है, मैंने कहा इसको परसेंटेज में एस्टेब्लिश कर देंगे, मैंने कहा किसके साथ सर, वही तो कलेश है, मैं तो वही सोच रहा हूं। अरे नहीं हो पाएगा, क्यों?
आपको ये वाला चीज परसेंटेज में एक्सप्रेस करने के लिए दिया हुआ सम होना चाहिए, बट जब उसने दिया हुआ सम ही नहीं दिया तो हम और कुछ कर नहीं सकते उस चीज के लिए। सर क्या करेंगे? बेसिक। सर बेसिक क्या है? कुछ ही देर पहले समझाया था आपको बेसिक। सर क्या है? सर मैंने एक्स रुपीज इन्वेस्ट किया सर, मैंने कहा हाँ हाँ सर 18% के हिसाब से दो साल में इसके ऊपर 36% का इंटरेस्ट मिला होगा कि नहीं? मैंने कहा सर मैंने एक्स प्लस पच्चीस सौ एक दूसरे स्कीम में दिया सर, मैंने कहा हाँ इसके ऊपर 30% पर एनम के compound interest में दो साल 69 याद रह गया होगा, 69% का इंटरेस्ट मिला होगा सर, मैंने कहा सर पता है जो टोटल इंटरेस्ट मिल रहा है वो 6450 है, मतलब इस वाले इंटरेस्ट और इस वाले इंटरेस्ट को जोड़ूं तो 6450 का मान आ रहा है। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, मैंने कहा कहो। सर एक्स का 36% और एक्स का 69% जब आपस में ऐड होगा तो कितना होगा? 60, 30, 90, 15, 105, तो एक्स का 105% हो जाएगा। सर 2500 का 69% कितना होता है? वो जाके आरएचएस में माइनस होगा, मैंने कहा सर परसेंटेज के साथ दो जीरो कटने के बाद मुझे 69 इंटू ट्वेंटी फाइव चाहिए। सर 25 मतलब 100 बाई फोर, तो 69 100 बाई फोर कर दो तो ये हो जाएगा आपके पास सत्रह अड़सठ पच्चीस, सत्रह पच्चीस अगर इधर माइनस किया तो ये हो गया 25, ये हो गया 18, 18 में 6 24, 24 में अगर मैं 40 जोड़ दूं तो ये है। मैंने कहा सर अगर x का 105% इतना है तो श्याम का इन्वेस्टमेंट दूसरा वाला ना आप पहले x निकाल दो। मैंने कहा कैसे? सर x का मान जो होगा वो 4625 बटे में 105, क्योंकि परसेंटेज का मतलब बाई हंड्रेड है ना, और 100 ऊपर चला जाएगा सर। मैंने कहा करो, पांच में काटोगे 21, पांच में काटोगे तो ये 9 और ये आपके पास 2 और ये आपके पास 5, 21 में काटोगे तो चार चौरासी पंचासी, गड़बड़ भाई नहीं जा रहा रे, कुछ गड़बड़ किया क्या मैंने? 4725 25, ओहो हाँ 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 47, मैंने यहां पे कैरी पता नहीं क्यों ले लिया, वही मैं बोल रहा हूं कट क्यों नहीं रहा मेरा। तो ये हो जाएगा 4725 अगर, तो ये 4725, पांच में काटूंगा तो ये हो जाएगा 9 और ये आपके पास 45 22, 22 यानी कि 4 और ये आपके पास 5, 21 में काटेंगे तो 4, 105 5, हाँ 45 इंटू सौ एक्स का मान हो जाएगा हमारे पास 4500। सर आंसर 4500? मैंने कहा नहीं रे सर, क्यों? ये एक्स है यानी कि राजू का इन्वेस्टमेंट, बट पूछा किसका? श्याम। श्याम का कितना है? एक्स प्लस पच्चीस सौ, तो 4500 में 4000 रुपए में खा, सॉरी 4500 को भी मैं कैसे लिखा हूं देख रहे हो, 4500 में 2500 जोड़ दूंगा तो 7000, ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का सही उत्तर आएगा। अगला सवाल, हाँ डी होगा, sorry. Just because of you I have interest in quant, just because of you I have interest in teaching.
हम्म, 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 हम्म। आप लोग प्लान करके आए हो ना कि इस बंदे के साथ अल्टरनेट डे में एक एक टॉपिक उड़ाते जाएँगे, सच बताना, मतलब आप लोग माइंड में मेंटली भी प्रिपेयर हो गए हो कि थोड़ा समय लगेगा, थोड़ा मेहनत करके अगर हम दो ढाई घंटे इसके साथ बैठ जाएँगे तो कंप्लीट हो जाएगा ये चैप्टर। सच बताना ना, पूरा माइंड लेके ही आए हो। चलो <clears throat> B, Mantu invested rupees X in scheme A, offering 10% per annum simple interest for 6 years. He then invested 80% of the in भाई again star mark important. He then invested 80% of the interest received from scheme A in scheme B, offering 10% per annum compound interest, compounded annually for 2 years. If the interest received by him from scheme B is 5040, then find the value of X. भाई तुमने तो पूरा का पूरा मंटू X रुपीस दे दिए। हाँ सर दे दिया। 10% के हिसाब से 6 साल में तुम्हें 60% मिला होगा। हाँ, आपने जो इंटरेस्ट पाया उसका 80% है, तो पहले x के ऊपर 60% तुम थ्री बाई फाइव कह सकते हो, या फिर कमजोर दिल वालों के लिए मैंने 60% ऐसा लिख दिया। ये इंटरेस्ट तुम्हें मिला था। हाँ सर, आपने इसी इंटरेस्ट का 80%, 80% फोर बाई फाइव है, बट आपके लिए कमजोर दिल वालों के लिए 80% लिख देता हूं। ये 80% मैंने जमा किया। कहां पे जमा किया? स्कीम बी में, जहां पे 10% पर एनम के compound interest चल रहा है और कंपाउंडेड 2 साल के लिए, और यहां से जो इंटरेस्ट मिला वो 5040 है। सर आपने ही तो कहा था कि 10% के हिसाब से 2 साल में 21% का इंटरेस्ट मिलेगा इसके ऊपर। मैंने कहा सर इसी का 21% अगर 5040 है, मैंने कहा तो बताओ आंसर कितना है। मैंने कहा बताते हैं सर, यही तो हमने थ्री बाई फाइव लिखा, यही तो आपके और हमारे बीच में डिफरेंस है। आप बहुत स्लो, आपको ये सब चीजें पता होना चाहिए सर। कुछ कहूंगा नहीं। और अगर मैं इसको काटूं तो ये कितना हो जाएगा सर? अगर हम देखें तो ये 9 में जा रहा है तो 3 में जाएगा 7, 3, 3 में सॉरी 9 में जाएगा तो 9 पंजे 45 और ये 54 यानी कि 60 शून्य, 7 में काटोगे 80, 4 में काटोगे 20, 25 इंटू 20 50 500, तो x का मान हो गया हमारे पास 500 मात्र। ये ओ ये है नहीं, ये तो गया 25 500 और इसका 2 0 50,000 ये वाला। तो ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही उत्तर है। अगला सवाल आगे आपका 3 साल का डिफरेंस। मैंने आपको 2 साल के लिए डिफरेंस का एक फॉर्मूला दिया था कि डिफरेंस जो है वो किसके साथ बराबर होता है सर? डिफरेंस जो होता है वो प्रिंसिपल आर बाई हंड्रेड का होल स्क्वायर होता है। किसी ने भूला तो नहीं? अब जब 3 साल की बात आती है तो 3 साल में थोड़ा मेहनत है बट आपको याद करना पड़ेगा, नहीं तो पूरा बेसिक जो है वैसा मैंने सिखाया था बहुत स्ट्रेची हो जाएगा, बहुत लंबा घिसा पिटा हो जाएगा। Difference is equal to principal, यहां पे आप कह सकते हो R square 300 plus R divided by 100 का क्यूब। मुझे जितना याद आ रहा है सर, अगर मैं बात करूं, मैंने कहा तो सर उसने कहा कि जो डिफरेंस है, अगर मैंने एक सर्टेन सम को सिंपल और compound interest में तीन साल के लिए 25% में इन्वेस्ट किया तो वो 260 का है, तो मुझे सम बताओ। तो सर आप डायरेक्ट यहां से सम का फॉर्मूला जा सकते थे। मैंने कहा sum is equal to difference, 100 का क्यूब ऊपर आ जाएगा divided by R square 300 plus R. हाँ सर, सर अगर मैं आपसे कहूं कि डिफरेंस जो है वो 260 रुपए का है और 100 का क्यूब यानी कि 100 इंटू सौ इंटू सौ है, मैंने कहा, और सर जो रेट है वो 25 है और 25 का स्क्वायर 25 इंटू 25 है, मैंने कहा 625 है। सर यहां से काटना आसान होगा, और 300 प्लस 25 325 है, तो आप मुझे क्या कहोगे? मैंने कहा क्या ही कह सकता हूं, सॉल्व करेंगे। सर 25 में काटेंगे चार बार, 25 में काटेंगे सर चार बार, इसको अगर मैं पांच में काटूं तो ये कितना हो जाएगा सर? पांच में अगर हम काटेंगे तो ये वाला इसमें किस में जाएगा, 52। पांच में अगर हम इसको काटेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 6, और ये आपके पास हो जाएगा पैंसठ। अच्छा 13 में काटेंगे तो चार बार, 13 में काटेंगे तो पांच बार, पांच में काटेंगे तो ये हो जाएगा 20 बार। तो सर चार चौके सोलह चौके चौसठ, चौसठ का डबल एक सौ अट्ठाईस में एक शून्य के साथ सर जो प्रिंसिपल है वो 1280 रुपए है। ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सही उत्तर। तो ये फॉर्मूला प्लीज बाई हार्ट कर लीजिएगा, आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दो साल और तीन साल से डायरेक्टली आपको क्वेश्चंस देखने के लिए मिलते हैं, पेपर में मिल रहे थे, बट अभी ट्रेंड चेंज होने के साथ थोड़ा ये लेवल डाउन हो गया ये वाला पर्टिकुलर क्वेश्चन का, तो थोड़ा अप लेवल आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। काफी खूबसूरत सवाल जहां पे आपने ऑलरेडी शायद 50-50 लाइफलाइन का भी इस्तेमाल कर लिया है, ऑप्शन नंबर बी और ई बच गए हैं। भाई मुझे नहीं पता ये क्या है, लेकिन अगर मेहनत हो ही चुका है लाइफलाइन इस्तेमाल करने का, तो देख ही लो, ठीक है भाई, बढ़िया है। लेकिन तो 50-50 भी नहीं, 60-40, और पहली बार 60% गायब, सिर्फ 40% <laughs> भाई अलग ले। चलो आ, चलो एक सम है रुपीस एक्स का जो बन जाता है एक्स प्लस 528 दो साल में 20% पर एनम के compound interest compounded annually पे। अगर वीर इन्वेस्ट करता है 2.5x at 15% per annum simple interest for 3 years and Ayush invest in 1.5x, ये वो सवाल है मेरा favourite, one of the favourite, मैं रखा हूं कुछ कुछ सवाल आपके क्लासेस में से उठा के। तो आपको पूछा गया ratio of the interest Ayush और वीर कितने पाएंगे। मैंने कहा वो सब छोड़ो, पहले आप मुझे एक सवाल का उत्तर दे सकते हो सर, क्या वो एक्स वगैरह जो भी बने, आपका वीर ने इन्वेस्ट किया 2.5x और वो भी 15% पर एनम के simple interest के लिए तीन साल के लिए, तो वीर को जो इंटरेस्ट मिला होगा, आपको आयुष और वीर चाहिए, तो मैं वीर को राइट साइड में रखता हूं कि वीर ने इन्वेस्ट किया है कितना सर, 2.5x, और अगर 15% के हिसाब से 3 साल तो यहां पे इसको 45% का इंटरेस्ट मिलेगा। और आयुष ने इन्वेस्ट किया है 1.5x 10% के compound interest में 2 साल, तो 1.5x में 10% के हिसाब से 2 साल में इसको 21% का इंटरेस्ट मिलेगा। तो आपको रेशियो इंटरेस्ट का चाहिए आयुष और वीर का, तो खत्म हो गया क्वेश्चन, आपको कुछ जाने की जरूरत नहीं। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो परसेंटेज के साथ परसेंटेज आएगा, इसका डेसिमल डेसिमल हटा देगा, 5 में काटोगे 3 बार, 5 में काटोगे 5 बार, 3 में काटोगे तो ये हो जाएगा आपके पास 15 बार, और 3 में काटोगे तो ये 7 बार, और 3 में काटोगे तो ये आपके पास हो जाएगा 5 बार। तो सात अनुपात पच्चीस, यानी कि जो गायब हुए हुए ऑप्शन में से ही एक आपका होगा सात अनुपात पच्चीस, मान लेते हैं डी। इस सवाल का सही उत्तर है भाई, अलग ही लेवल का चल रहा है आपके साथ। नहीं सर, ये सेशंस बाकी एग्जाम में भी हेल्पफुल होंगे क्या, प्लीज टेल। कौन सा एग्जाम चाहिए, ठीक है। ये आपका 10th क्लास के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होगा, 12th क्लास के लिए भी इंपॉर्टेंट नहीं होगा, बीटेक वगैरह के लिए भी इंपॉर्टेंट नहीं होगा। भाई कब कब पता चलेगा तुम्हें कि बैंकिंग एग्जामिनेशन का pattern, trend, types of question, variety, category same ही होता है, तो सारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। और भांजे को मत लेके बैठाना कि सर ने बोला है सारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट, तू भी बैठ, वो इतू सा होगा, वो दिमाग में हम्म, दीदी हम्म, कुछ नहीं आ रहा, ठीक है। तो आप उसके साथ ही कंपेयर करके खुद को खुश हो जाएगा, देख तुझे भी कुछ नहीं आ रहा, मुझे भी कुछ नहीं आ रहा, हम दोनों एक। चलो, इसीलिए तो तुझे लेके आया था, ठीक है। जब मैं बाहर जाती हूं तुझे लेके जाती हूं नहीं, लेकिन मैं जब पढ़ूंगी तुझे भी लूंगी, बैठाऊंगी साथ में। खाली मैं अकेला डिप्रेस नहीं हो सकता, मुझे डिप्रेस होने के लिए साथ में कोई चाहिए। चलो, find the ratio of the difference between compound interest when interest is compounded annually and simple interest on a sum of rupees P for 3 years to difference between, भाई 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 रुक जा, क्या कर क्या रहा है। Compound interest when interest is compounded, जब P रुपीस को 3 साल के लिए हमने इन्वेस्ट किया to difference between compound interest है, ये 4 साल दे रहा है, नहीं आउट ऑफ सिलेबस, हटाओ इसको, ठीक है। ओ 20% दे दिया ना, हो, हो जाएगा, क्या ही करेंगे, और थोड़ा मेहनत करेंगे और क्या आया है और क्या करेंगे, मुझे भी याद नहीं है चौथा साल का। आपने जब पी रुपीज इन्वेस्ट किया होगा, फॉर्मूला को भूलो, जब आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना चल रहा होगा, रेशियो बिटवीन the ट्वेंटी परसेंट का। मैंने कहा सर जब ट्वेंटी परसेंट का इंटरेस्ट चल रहा होगा कैसे करेंगे, कौन सा मेथड करें, रेशियो वाला करें, ट्री करें, सक्सेसिव करें? रेशियो करते हैं, रेशियो करते हैं, हाँ सबसे बेस्ट। सर ट्वेंटी परसेंट का मतलब होता है, या क्या करें, ट्री कर दें? ट्री बहुत मतलब रेयरली यूज होता है, बाकी सब जगह तो रेशियो लग जाएगा, ठीक है। रेशियो, रेशियो थोड़ा ठीक है। तो सर पांच से आपने छह किया, मैंने कहा स्क्वायर से स्क्वायर यानी कि पच्चीस से छत्तीस हुआ, मैंने कहा क्यूब से क्यूब यानी कि एक सौ पच्चीस से दो सौ सोलह हुआ, और चार साल में आपके पास छह सौ पच्चीस से बारह सौ छियानवे हुआ होगा। क्या यहां तक ईच एंड एवरी इंडिविजुअल को क्लियर है? जल्दी से बताओ। हाँ सर, अगर आप ध्यान से देखोगे तो सबको छह सौ पच्चीस और बनाया जा सकता है प्रिंसिपल को। कैसे सर? इसका पांच गुना छह सौ पच्चीस, तो इसका पांच गुना आपके पास कितना हो जाएगा, हजार अस्सी। इसका अगर मैं पांच गुना कर दूं तो ये, सॉरी पच्चीस गुना कर दूं, नहीं एक सौ पच्चीस गुना कर दूं तो ही जाके ये होगा आपके, नहीं कितने गुना होगा, पच्चीस गुना ना, पच्चीस गुना करूंगा तो ये छह सौ पच्चीस हो जाएगा, और पच्चीस गुना इसको करोगे तो ये कितना हो जाएगा, नौ सौ। और इसको एक सौ पच्चीस गुना करेंगे तो छह सौ पच्चीस, और इसको एक सौ पच्चीस गुना करेंगे छह गुना तो ये कितना हो जाएगा, सात सौ पचास। यहां तक सब सही है। अब मैं आपसे जो पूछ रहा हूं बड़े शांति से दीजिएगा उत्तर। यहां पे पहले साल में आपको इंटरेस्ट कितना मिला, इसने क्या पूछा था? ओहो, उसने पर्टिकुलर कंपाउंड की बात नहीं की यार, उसने simple interest को भी बीच में घसीट लिया फॉर थ्री इयर्स। चलो, क्या आप मुझे एक सवाल का उत्तर दे सकते हो सर? क्या तीन साल के लिए जो आपको सिंपल इंटर-, compound interest मिल रहा है वो कितने का है सर? तीन साल के लिए जो compound interest मिल रहा है वो पांच तीस और ये आपके पास पचपन और ये आपके पास चार सौ पचपन पार्ट का है। मैंने कहा सर पता है अगर मैं छह सौ पच्चीस रुपयों पे, मैंने कहा हाँ हाँ, अगर सच में बीस परसेंट के हिसाब से तीन साल इन्वेस्ट करूं तो इसका साठ परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। छह सौ पच्चीस का साठ परसेंट कितना है बता सकते हो? अरे भाई मिट, छह सौ पच्चीस का साठ परसेंट थ्री बाई फाइव कितना है बता सकते हो सर? कितना? एक सौ पच्चीस का तीन गुना यानी कि तीन सौ पचहत्तर पार्ट। तो सर जो तीन साल के लिए सिंपल कंपाउंड का डिफरेंस आएगा सर वो कितने का आएगा पता है? मैंने कहा कितने का सर? वो आ जाएगा हमारे पास अस्सी और ये आपके पास खाली अस्सी का। सर जब चार साल की बात आती है, मैंने कहा तो सर जो compound interest है वो तो आपको साफ दिख रहा होगा वन सेवन और ये आपके पास कितना सिक्स का, मैंने कहा। लेकिन जो आपका simple interest मिल रहा होगा वो बीस परसेंट के हिसाब से चार साल में सिक्स ट्वेंटी फाइव का अस्सी परसेंट यानी कि फोर फिफ्थ मिल रहा होगा, मैंने कहा। तो सर एक सौ पच्चीस का चार गुना मैंने किया तो ये पांच सौ, तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस आया वो वन सेवेंटी वन का आया। तो हमें जो रेशियो चाहिए वो इस डिफरेंस अस्सी और इस डिफरेंस एक सौ इकहत्तर का चाहिए, जो कि कहां है, ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सही उत्तर है। मुझे ये नहीं पता कि ये सबसे बेस्ट अप्रोच है या क्या, जो इंस्टेंट आपने कहा मैंने उससे कर दिया। क्या इसको और किसी मेथड से हम करें? हम तीन साल है ना, तो तीन साल के लिए 72.8% आपको याद होगा मेरे ख्याल से, और तीन साल के लिए 60% का simple interest, तो आपके पास 12.8% का सिंपल कंपाउंड का डिफरेंस है। चार साल मुझे याद नहीं, एक बार अगर आप लगा दोगे तो 20 में ज्यादा आपको लेट नहीं होगा दोस्त, ठीक है। ये पॉइंट को इसको हटाया, 728 का डबल हो गया चौदह छप्पन बटे ये चौदह दशमलव पांच छह, और यहां पे अगर मैं बात करूं तो 92.8 और चौदह दशमलव पांच छह जब जुड़ेंगे तो आठ पांच तेरह, तीन चार सात, और यहां पे आपके पास इतना। और अगर मैं इन्वेस्ट करूं चार साल के लिए तो 80% का इंटरेस्ट मिलता, तो यहां पे 27.36% का इंटरेस्ट। अगर मैं इन दोनों के बीच का रेशियो कहूं, इन दोनों के बीच का रेशियो कहूं तो ये 1280 और ये 2736 हो जाएगा। आठ दो दस एक ग्यारह, भाई खत्म हो गया ये। आठ दो दस एक ग्यारह, तीन से नहीं जा रहा, छह तीन नौ, नौ अठारह, आठ से जाएगा, आठ तिया चौबीस, ये थर्टी थ्री, आठ चौ बत्तीस, दो, हाँ आठ से अगर मैं कैंसिल करूं एक, और ये आपके पास हो जाएगा आपके पास कितना अड़तालीस, यानी कि आठ से काटेंगे तो ये छह शून्य, ओहो तो दो से काटेंगे इतना। क्या दोनों मेथड क्लियर है? क्या दोनों मेथड क्लियर है? भाई देखो मेरे लिए भी क्वेश्चन कंप्लीट फ्रेश था, कंप्लीट न्यू था, to be very honest, and this is not a prelims level question. मैंने पहले ही बना दिया था, मना कर दिया था, बस जस्ट क्वेश्चन आ गया था डिस्प्ले, इसीलिए आपके सामने मैंने किया, ठीक है। ये लाइव है क्या? नहीं, मैंने सात साल पहले रिकॉर्ड किया था ताकि रमेश जी आए और इस लाइव क्लास में ये सवाल पूछें कि ये लाइव है क्या, ठीक है भाई। अगर रिकॉर्डेड भी हुआ तो पढ़ लो ना, कोई प्रॉब्लम है? तो इस तरीके से भी आप इसको कर सकते हो डिफरेंस लेके, जो से भी चलना है। चलो अगला सवाल। नमस्ते सर, फर्स्ट टाइम लाइव देख रहा हूं। अरे तुम फर्स्ट टाइम लाइव देख रहे हो, कोई आके बोल रहा है रिकॉर्डेड देख रहा है, किसका यकीन करूं? <laughs> मैं शायर दिल का दरिया। <laughs> लाइव है क्या भाई? चलो स्टार्ट करें। सर, simple interest और compound interest compounded annually earned on a certain amount of sum invested at R percent per annum at the end of 5 years and 2 years respectively is rupees. Okay, okay, okay.
हम्म, अच्छा सवाल है, आपको नहीं लग रहा अच्छा सवाल है? Find the sum invested, R percent उसने दिया। हम्म, बेस्ट क्वेश्चन। एक प्रिंसिपल है टेन थाउजेंड रुपीज का, अगर मैं रेट बीस परसेंट का चार्ज करूं तो simple interest पहले साल में कितना मिलेगा? सर दस हजार का बीस परसेंट, यानी कि आपका इसको दस हजार ना करके इसको थोड़ा पंद्रह हजार करते मजा आएगा। बोलो हाँ या ना? पंद्रह हजार करते अच्छा लगेगा। सर पंद्रह हजार का बीस परसेंट यानी कि तीन हजार, और दूसरे साल भी आपका simple interest तीन हजार, तीसरे साल भी, अब, अब आइडिया लग गया होगा आप सभी को, क्योंकि आपको तो सिर्फ यही, यही तो सर चाहिए, बस अप्रोच का एक हिंट, पेपर में आ जाओ ना सर मेरे साथ। अगर मैं compound interest की बात करूं तो कितना होगा सर? पहले साल के लिए तो पंद्रह हजार का बीस परसेंट यानी कि तीन हजार। क्या ये पहला step each and every individual को क्लियर है कि साल एक में simple interest और compound interest हमेशा सेम रहते हैं? दूसरे साल में कितना इंटरेस्ट मिला होगा सर? आपके कहे मुताबिक बीस परसेंट का दो साल में तो पंद्रह हजार का चौवालीस परसेंट इंटरेस्ट आना चाहिए। मैंने कहा परसेंटेज के साथ दो जीरो काटा, चौवालीस का पंद्रह गुना किया तो छह सौ साठ और उसमें एक शून्य लगाया तो सर छह हजार छह सौ का इंटरेस्ट मिला। मैंने कहा अब आप सभी लोग इस लाइन के ऊपर देखना बंद करेंगे, ठीक है सर बंद किया। अगर मुझे कोई इतना जानकारी दे कि एक सम था, वो भूल जाओ, ये तो मैंने ये दोनों दिया और ये निकाला। अब अगर ये मिटा के आपको कोई पूछता, क्या सर क्या पूछता कि एक सम है जिसमें मैंने सर्टेन रेट में इन्वेस्ट किया तो दो साल में इंटरेस्ट छह हजार का मिला, तीन हजार तीन हजार, और दो साल में ये छह हजार छह सौ कुछ ज्यादा नहीं हो जा रहा है? ओहो अच्छा थोड़ा गलती हो गया, वही मैं सोचू भाई छह हजार छह सौ तो दो साल के लिए इंटरेस्ट है ना, जिसमें से पहले साल तीन हजार है तो अगले साल कितना होगा? कोई कमेंट किया था, मैं देखना चाहता हूं। है कोई नहीं, सब अपने दुनिया में है, लिखने दो, लिखी लिख लिख के थक जाएगा तो इधर देख ही लेगा, यही तो है। तो अगर मुझे क्वेश्चन दिया जाए कि दो साल में simple interest छह हजार है और compound interest छह हजार छह सौ है, तो रेट कितना है और प्रिंसिपल कितना है, तो कैसे निकालेंगे सर? आपका पहले साल और सिंपल, मुझे क्वेश्चन क्या दिया था, क्वेश्चन दिया था टू इयर्स में S I six thousand and two years में C I six thousand six hundred, rate and principal. Question समझे? मैं पूरा कॉन्सेप्चुअली आपको बता रहा हूं। सर अगर दो साल में simple interest छह हजार है, simple interest हर साल बराबर रहेगा तो उसको तीन हजार तीन हजार में पार्टीशन करो। मैंने कहा कर दिया।
Compound interest सर अलग अलग होता है, उसका पार्टीशन नहीं हो पाएगा, रख दो। मैंने कहा नहीं, मुझमें थोड़ा टैलेंट है सर, कैसा? भले ही कितना कितना है वो ना पता हो, लेकिन सिंपल कंपाउंड पहले साल के लिए समान रहेंगे इतना मुझे पता है, तो पहले साल मैंने तीन हजार को रख दिया। छह हजार छह सौ में से अगर तीन हजार मैंने पहले साल में रख दिया तो अगले साल में बाकी तीन हजार छह सौ। हाँ सर ये तो समझ गया, लेकिन आगे कैसे जाओगे? जो सेकेंड ईयर में पहले साल से एक्स्ट्रा इंटरेस्ट मिलता है छह सौ रुपए का, ओहो अच्छा, वो किसके ऊपर आया होगा सर? तीन हजार तो प्रिंसिपल के ऊपर आना है simple interest, यहां पे भी तीन हजार प्रिंसिपल के ऊपर आया होगा। जो एक्स्ट्रा छह सौ है सर ये पिछले साल के इंटरेस्ट के ऊपर ही आता है, यानी कि छह सौ का इंटरेस्ट पिछले साल के तीन हजार के ऊपर ही आया होगा। छह सौ का इंटरेस्ट तीन हजार का जितना प्रतिशत है sir, double zero double zero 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 sir वही आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है। क्या मिल चुका है आपको ट्वेंटी? हाँ सर। सर ट्वेंटी परसेंट अगर आपको इंटरेस्ट हर साल मिल रहा है, सिंपल में तो हर साल आपको मैंने सुना तीन हजार मिल रहा है, मैंने कहा सर अगर बीस परसेंट तीन हजार है तो दिया हुआ सम तो सौ परसेंट होता है, तो ये कितना हो जाएगा सर? ये हो जाएगा पंद्रह हजार। मतलब अगर मुझे ये चीज दिया जाए तो मैं वापस आ सकता हूं। बहुत से लोगों को पूरा क्लियर होगा, बहुत से लोगों को आधा क्लियर होगा, आधे क्लियर वालों को अभी पूरा क्लियर होने वाला है। कैसे? आपको प्रिंसिपल कितना पता नहीं, रेट कितना पता नहीं, लेकिन पांच साल में जो simple interest है वो आपको पता है आठ हजार, और दो साल में जो compound interest है वो आपको पता है पैंतीस बीस। वो सिर्फ डराया आपको, आप डर गए। सर अगर सच में पांच साल में simple interest आठ हजार है तो आठ हजार तो हर साल बराबर मिला होगा ना, तो हर साल सर सोलह सौ सोलह सौ सोलह सौ चला होगा। तो सर simple interest पहले साल भी सोलह सौ, दूसरे साल भी सोलह सौ, तीसरे मैंने कहा मत जाओ सर, क्यों? दो से ही आंसर आ जाएगा सर, पक्का पक्का। सर कैसे? Compound interest तुम्हें दो साल में पैंतीस बीस का मिलना चाहिए, जिसमें से पहले साल आपको सोलह सौ का मिलना चाहिए क्योंकि सिंपल और कंपाउंड सेम होते हैं। पैंतीस बीस में से सोलह सौ अगर इधर है तो क्या उन्नीस बीस इधर होगा? आप लोग एग्री करोगे? हाँ सर, हम लोग सभी एग्री करेंगे। सर आपने कहा था कि जो एक्स्ट्रा यहां पे इंटरेस्ट मिल रहा है तीन सौ बीस रुपयों का, वो इसी प्रीवियस इंटरेस्ट पे मिलता है, आपने तो करके भी दिखाया वो सही है। मैंने कहा सर यहां पे करो, मैंने कहा किया। सर यहां पे कितना आ रहा है? मैंने कहा यहां पे भी ट्वेंटी परसेंट आ रहा है। सर अगर उसने प्रिंसिपल पूछा तो मैं आपसे कुछ कहूं? मैंने कहा हाँ कहो। सर अगर जो सालाना बीस परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है वही अगर हमारे पास सोलह सौ रुपए है, मैंने कहा हाँ, तो आपका जो पूरा सम सौ परसेंट होगा वो कितना होगा बताए? मैंने कहा कितना? सर आठ हजार का। मैंने कहा हाँ। ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सटीक उत्तर। क्या ये चीज क्लियर है? एक बार भाई मैं आपके एफर्ट मेहनत मतलब खाली क्वेश्चन नहीं समझा रहा, क्वेश्चन के पीछे का बैकग्राउंड कैसे फ्रेम होता है सब कुछ बता रहा हूं, जैसे कि क्लैरिटी आप में रहे, आप खुद कभी सवालों में ना फंसो, खुद ही निकल जाओ सवालों में से। इसी तरीके का समझाने की पूरी कोशिश कर रहा हूं। यहां तक क्लियर है? एकदम मस्त बढ़िया। चलो।
हम्म, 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 हम्म। हाँ, दो साल का सी I S I का डिफरेंस भी लेके जा सकते हो, जबरदस्ती क्यों नहीं, मेथड और सीखो ना एडवांस। इसलिए तो आप फेवरेट हैं सर। अरे थैंक यू सो मच। आप जितने लोग यहाँ पढ़ रहे हो मेरे से, मैं सबका फेवरेट हूँ क्या? सबका, मतलब ऐसा कोई नहीं होगा जो मतलब, मतलब मैथ्स के लिए फेवरेट हूँगा कि कोई और सब्जेक्ट वाले ज्यादा फेवरेट हो, पसंद हो, हो सकता है। हाँ सर सबका। अरे thank you so much, love you sir. A answer आ रहा है, और का पता नहीं पर मेरे लिए तो हो सर। <laughs> चलो एक आंसर आ रहा है थर्टीन ट्वेंटी। आप लोग बात कर रहे हो वहां पे सिलेक्शन लेने वाले आंसर ले रहे, लेकिन मेरा ब्लेसिंग्स आपके साथ है। यस, उनको छोड़ो, वो क्वेश्चन करते रहेंगे। जो प्यार तुम मुझे दे रहे हो ना, उसको कभी मुझे निकालने दो, समय दो कभी, ठीक है। <laughs> बाकी सब लोग भी लाइक भाई मैं करूं तो करूं क्या, मास्टर खुद बोल रहा है आंसर नहीं, प्यार दो। <laughs> भाई अजीब मास्टर है, आंसर नहीं चाहिए, प्यार दो। A man received interest rupees 576 when he invested rupees P at 12% per annum simple interest for 3 years. Sir मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, कहूं? मैंने कहा कहो। सर अगर आपने 12% के हिसाब से 3 साल के लिए इन्वेस्ट किया होगा तो आपको 36% का इंटरेस्ट मिला होगा। मैंने कहा सर यहाँ पे जो 36% का इंटरेस्ट है उसने जो इंटरेस्ट रिसीव किया वो 576 का है। मैंने कहा तो सर आपने जो दिया होगा सम वो तो 100% का होगा। मैंने कहा सर कैसे निकालेंगे? मैंने कहा 576 डिवाइडेड बाई 36 इंटू का 100, सर कैलकुलेट करो। मैंने कहा 36 में काटा एक बार 36, ये 21 यानी कि 216 यानी कि 6 बार, सर ये हो गया 1600। क्या आपको पता है जो आपने सम इन्वेस्ट किया था वो पी जान आ रहा था? हाँ सर, तो पी आपको आ चुका है। अगर आपने P प्लस 1400, अगर P आपका 1600 है तो 1400 अगर मैं इसमें जोड़ दूं तो आपने कितना इन्वेस्ट किया? सर हमने 3000 रुपए इन्वेस्ट किया। 3000 रुपए जो आपने इन्वेस्ट किया वो 20% के कंपाउंडेड एनुअली फॉर 2 इयर्स में किया, तो वहां पे आपको 44% का इंटरेस्ट मिलेगा। तो वही जो इंटरेस्ट आपको मिल रहा है वही पूछा है, तो इसी का जब आप 44% निकालने जाओगे, क्लरिकल लेवल का सवाल है ये, डिट्टो आपका क्लरिकल लेवल का सवाल है। 1320 ऑप्शन नंबर ए सवाल का सही जवाब, इसको लिख लो स्क्रीन पे, यही आपका क्लरिकल लेवल का सवाल है। ठीक है, आगे बढ़ सकते हैं, इसको करो, जो बन गया वही सी, वही क्लरिकल है। देखो सवाल को एक बार अच्छे से।
भाई ये कौन है अपना फ्रस्ट्रेशन निकाल रहा है आईबीपीएस के ऊपर? भाई क्या हो गया तुम्हारा, गाना वाना सुन के एक्साइटेड हो गया हो क्या? Compound interest on a certain sum for 2 years at a certain rate of interest is 86.4 more than that by simple interest on the same sum at the same rate of interest for 2 years. If the simple interest on the same sum and, a, and at half the previous rate of interest for 5 years is 1300, find the sum. One of the beautiful questions, beautiful questions. किसी ने फील किया? मैंने फील किया, आपको करवाता हूं। वो ऊपर क्या लिखा उसको छोड़ दो, पहले मैं इधर आता हूं। उसने कहा कि जो आपका simple interest है on the same sum and at half the previous rate of interest for 5 years is 1800। अगर मैंने जितना रेट आपको इंटरेस्ट देने का प्रॉमिस किया था, अगर मैं उसके आधे रेट ऑफ इंटरेस्ट में आपको इंटरेस्ट दूं, तो जो इंटरेस्ट आपको मिलेगा वो भी कमिटेड इंटरेस्ट का आधा ही होगा। तो सिमिलरली अगर आपका जो भी प्रीवियस रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसके आधा रेट ऑफ इंटरेस्ट में अगर ये सम चल रहा है तो आपको जो इंटरेस्ट मिल रहा होगा वो आधा मिल रहा होगा। यानी कि अगर आप प्रीवियस रेट ऑफ इंटरेस्ट में ही इंटरेस्ट पाते तो आपको डबल 3600 रुपए का इंटरेस्ट मिलता। बोलो हाँ या ना? 3600 का रुपए का इंटरेस्ट अगर आपको 5 साल में मिलता, क्या आप लोग एग्री करोगे कि हर साल आपको 720, 720, 720 रुपए का इंटरेस्ट मिलता? हाँ सर, हर साल 720, 720, 720 मिलता। उसने कहा जो compound interest है एक सर्टेन सम के 2 साल के लिए वो आपका 86.4 रुपीज ज्यादा है simple interest से। सर अगर हम, और हाँ आगे भी पढ़ो, same sum at the same rate of interest for 2 years, मतलब 2 साल का compound interest 2 साल के simple interest है 86.4 ज्यादा है। सर कुछ कहूं? मैंने कहा हाँ कहो। सर पता है ये 2 साल का जो simple interest है वो 1440 है, तो आपको पता है 2 साल में जो compound interest आएगा वो कितना आएगा? मैंने कहा कितना? सर जो simple interest है उससे 86.4। लेकिन अब ट्विस्ट आएगा, आप ये वाला कैलकुलेशन को लिखे बगैर भी कर सकते हो। सर कैसे? पहले साल का simple interest को अगर मैं बराबर कर दूं 720 के साथ, तो अगले साल ही यही 86.4 एक्स्ट्रा मिला होगा। बोलो हाँ या ना? और अगले साल ही जो 86.4 एक्स्ट्रा मिला होगा इसको भी निकालने की आपको जरूरत नहीं। क्यों? क्योंकि अगर आपको रेट चाहिए तो ये जो एक्स्ट्रा 86.4 है वो आपको किसके ऊपर मिला होगा? 720 के ऊपर मिला होगा, इनटू का 100, एक जीरो इसके साथ, एक जीरो पॉइंट को निकलने के लिए। 18 में काटूं 4 बार, 18 में काटूं 4 बार 72, 144, यानी कि 8, तो ये हो गया आपके पास 12, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके पास 12 आ गया।
अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट 12 आ गया तो 12% रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर आपको मिलता तो ही आपको हर साल 720 रुपए का इंटरेस्ट मिलता। तो जो प्रिंसिपल आपका है 100% सम, वो 1% 60 के साथ कितना हो जाएगा? 6000। क्या आप अप्रोच पे ध्यान दे रहे हो? जल्दी से बताओ, क्या आप अप्रोच पे ध्यान दे रहे हो? कौन आइडिया तो सबको लग गया होगा कि हाँ ये वही कैटेगरी में हो जाएगा। थोड़ा यहां पे घुमाया था, पहला जो ट्विस्ट था वो क्या था कि जितना रेट चलना है उस रेट का अगर आधा रेट में आपको इंटरेस्ट मिलेगा तो 5 साल में 1800 मिलेगा। मेरा दिमाग कह रहा है कि आधा रेट में तो आधा इंटरेस्ट मिलेगा, तो पूरा रेट अगर जेन्युइन चलता तो पूरा इंटरेस्ट इसका डबल 3600 का मिलता। 3600 का इंटरेस्ट अगर 5 साल मिलता तो हर साल 720 720 का मिलता। सर ने तो कहा है 2 साल में काम बना लेंगे, तो हमने 2 साल का रखा। और 2 साल में जो टोटल simple interest 1440 हुआ, compound interest 2 साल का जो है वो उसी से 86.4 ज्यादा है, लेकिन उसको भी सर ने नहीं निकाला। क्यों? सर ने कहा कि पहला साल तो 720 का 720 ही रहेगा सिंपल कंपाउंड सेम, जो 86.4 आपके सम में एक्स्ट्रा आना चाहिए वो यहीं पे होगा। और ये भी ना निकालो क्योंकि हमें रेट जानने के लिए यहां से यहां कितना एक्स्ट्रा है वो अगर डायरेक्ट है तो क्या निकालने की जरूरत। 86.4 का इंटरेस्ट अगर 720 पे मिल रहा है तो इंटू हंड्रेड बारह परसेंट, और अगर वही 720 है तो 1% 60 के साथ पूरा का पूरा 6000। आगे बढ़े, difference between second year and third year compound interest for any sum is इतना 5% rate of interest. Tree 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 second third ना होमवर्क दे दूं आपको प्लीज। ट्री में एक क्वेश्चन आज करें हैं, एक बार देखोगे पर्टिकुलर सेकंड ईयर और थर्ड ईयर का इंटरेस्ट का डिफरेंस, एक होमवर्क दे दूं। डिट्टो मैंने इसी टाइप का क्वेश्चन करवाया, नहीं होगा और आज मुझसे ये सवाल। चलो एक बार देख लूं सेशन को, आपने लाइक और शेयर भरपूर करके किया है कि नहीं। अरे लाइक कर दो, लाइक नहीं कर रहे हो आप लोग, कंजूसी मत करो। लाइक करने के लिए थोड़ी ना आपको सुपर चैट मांगा है, लाइक ही तो करने के लिए कह रहा हूं। सर एस आई को स्किप कर सकता हूं क्या, समझ में नहीं आता। देखो आपका कॉल है कंप्लीट, बट मेंस में उससे डीआई आ सकते हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। चलो अब है invested a certain amount at the rate of 20% per annum at compound interest and obtained rupees 704 as interest in 2 years. If same sum is, सबसे पहले मैं आपसे कुछ पूछूं, पूछ लो ना सर, ये तो डिट्टो उसी टाइप का सवाल है जैसा एक सिंपल देके कंपाउंड की ओर लीड किया था, या कंपाउंड देके सिंपल की ओर लीड कर रहा है। 20% में 2 साल में जो कंपाउंड मिला होगा, क्या आप एग्री करोगे कि वही 44% होता है? हाँ सर, वही 44% का इंटरेस्ट अगर 704 रुपए है तो जो दिया हुआ राशि 100% का है वो कैसे निकालोगे सर? 11 में काटेंगे तो 6 4, 11 में काटेंगे 4 तो 1% आ गया सर 16, तो सम जो है वो 1600 है। मैंने कहा सर अगर सम 1600 है तो उसने कहा if same sum is invested at 8 plus R percent, R हमारे पास कितना, आर तो वो नहीं है। अच्छा, half yearly at simple interest for the same time period and obtained 800 as interest. अच्छा सवाल है। मैं आपसे जो पूछना चाहता हूं बड़े ठंडे दिमाग से बताना, आप में से कितने लोगों को लगता है कि हाफ ईयरली simple interest के केस में कुछ अलग होता है? तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि simple interest के केस में कोई हाफ ईयरली का केस होता ही नहीं। सर वो दिया है होता ही नहीं, बोलो कोई सेंस नहीं होता है। आप छह महीने में इंटरेस्ट कैलकुलेट करो, हर छह महीने में, हर तीन महीने में इंटरेस्ट कैलकुलेट करो, हर महीने इंटरेस्ट कैलकुलेट करो, हर दिन इंटरेस्ट कैलकुलेट करो, हर घंटे इंटरेस्ट कैलकुलेट करो, जो भी इंटरेस्ट जुड़ता रहेगा वो कैलकुलेट तो हमेशा प्रिंसिपल पे ऊपर होता रहेगा। प्रिंसिपल तो फिक्स्ड है, तो उसी के ऊपर जो इंटरेस्ट है वो तो डेफिनेटली फिक्स्ड ही रहेगा। कंपाउंड में प्रॉब्लम क्या होता है, तीन महीने के बाद इंटरेस्ट जुड़ जाने के बाद आगे इंटरेस्ट इस जुड़े हुए अमाउंट पे ऊपर मिलता है। तो सिंपल के केस में हाफ ईयरली का कोई सीन नहीं है, मतलब ये सिर्फ आपको गुमराह करने के लिए है। तो आपने सेम सम यानी कि सोलह सौ रुपए इन्वेस्ट किए, हाँ सर, कितने साल के लिए सर? सेम टाइम पीरियड यानी कि दो साल के लिए, और जो इंटरेस्ट मिला वो आठ सौ है, बस डराने के लिए, डरा भी दिया, मुझे भी डरा दिया था एक हद तक। अगर दो साल में आपको आठ सौ का इंटरेस्ट मिलता है तो हर साल क्या आपको चार सौ का इंटरेस्ट मिल रहा होगा? हाँ, हर साल अगर आपको चार सौ का इंटरेस्ट मिल रहा है तो चार सौ का इंटरेस्ट पूरे सोलह सौ जो दिए गए सम का कितना परसेंट है सर? वो तो पच्चीस परसेंट है। तो सर हमने जो रेट में इन्वेस्ट किया वो पच्चीस है, लेकिन उसने पूछा आर, और आर कहां है सर? हमारा दिया हुआ रेट वही अगर एट प्लस आर है तो आर का मान कितना हो जाएगा? आठ माइनस होने के बाद सत्रह। तो आप में से जितने लोगों ने आर का मान सत्रह दिया होगा option number C, hats off के बड़ा गजब, जबरदस्त चल रही है आपकी तैयारी। एक लाजवाब सवाल के पास हम लोग आ चुके हैं। ये तो मुझे लग रहा है कि हमने उसी दिन किया था शायद। काफी अच्छा सवाल है, मैं करवा देता हूं, आप लोग ड्रॉप योर पेन्स कर दो। ये कैटेगरी जान के रहना, ठीक है। अगर ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग लगे तो इसको मार्क फॉर रिव्यू करके जा सकते हो, बट थोड़े तगड़े तगड़े क्लरिकल मेंस टाइप के क्वेश्चंस आपको लेवल ऑफ डिफिकल्टी वाइज दे सकता है वो। एक आध सवाल तो वो उस लेवल का, लेवल का रखता भी है ना। तो अगर ये टॉपिक को उसने चुना है हाई लेवल पे रखने का तो ये वो कैटेगरी हो सकता है। रिहान के पास एक सम था फाइव एक्स का और उसने इन्वेस्ट किया चालीस परसेंट सम को तीस परसेंट पर एनम के simple interest में पांच साल के लिए। उसने फिर इन्वेस्ट किया हाफ ऑफ द इंटरेस्ट जो उसको रिसीव किया along with the remaining sum at twenty percent per annum compound interest for two years, compounded annually and received nine seven two zero. अगर मैंने हंड्रेड परसेंट सम इन्वेस्ट किया होगा या फिर हंड्रेड परसेंट ना लेके इसको हंड्रेड एक्स वहां है, आप डरोगे खामखा, तो इसको मैं किसने से स्टार्ट करूं? चालीस परसेंट ऑफ द सम को तीस परसेंट पर एनम के हिसाब से पांच साल डेढ़ सौ परसेंट, चालीस परसेंट, हाँ चलेगा। तो मैंने सपोज हंड्रेड पार्ट्स का सम इन्वेस्ट किया है, था मेरे पास, मतलब जो फाइव एक्स है वही हमारे पास हंड्रेड पार्ट्स है। उसने इन्वेस्ट किया चालीस परसेंट सम को, इसका चालीस परसेंट कितना होता है? Forty parts.
30% पर एनम simple interest में 5 साल, मतलब इस पे 150% का इंटरेस्ट मिलेगा। He then invested half of the interest received. इसका 150% कितना होता है सर? 1.5 गुना, यानी कि 60 पार्ट्स का इंटरेस्ट है। लेकिन सर इसने जमा किया इसका इंटरेस्ट का आधा, यानी कि 30 पार्ट्स को, along with the remaining sum. Remaining sum कौन सा है सर? 100 पार्ट में से 40 पार्ट तो उसने लगा दिया था, तो रिमेनिंग सम जो है वो 60 पार्ट्स का है। तो 60 पार्ट प्लस 30 पार्ट यानी कि वो 90 पार्ट्स इन्वेस्ट कर रहा है। At 20% compound interest for 2 years compounded annually and received 9720 as amount. इस 90 पार्ट्स को जब आप 20% के हिसाब से 2 साल के लिए इन्वेस्ट करते हो तो 44% का इंटरेस्ट मिलेगा, बट जो अमाउंट मिलेगा वो 44% बढ़ के 144% का होगा। और यही जो इसका 144% का अमाउंट है वही अगर 9720 है तो क्या आप मुझे पी का मान दे सकते हो? हाँ सर, कैसे? 9, बहुत गंदा है। नहीं, यहाँ पे 2 मेगा टू 5, पी 75 आया क्या? एक बार कंफर्म करो। हाँ, 75,000 आप बोल रहे हो। देन उसने कहा the amount received at simple interest on rupees five x. पहले तो फाइव एक्स क्या है सर? फाइव एक्स हंड्रेड पार्ट्स है। एक पार्ट अगर 75 है तो 100 पार्ट्स तो 7,500 है। हाँ ऐसा ही रहेगा ना, 7,500 शायद। और अगर 7,500 पे हम 2 साल के लिए 20% पर एनम के हिसाब से simple interest करें तो इसका 40%, नहीं तो मेरा कम हो जा रहा है परसेंटेज के साथ 2 जीरो। मेरे पास जो आंसर आ रहा है वो 3,000 का आ रहा है। भाई कुछ गड़बड़ कर रहा हूं क्या मैं? 75 इंटू 100 सेम सर, यही आ रहा है ना, अमाउंट है सर। ओह द अमाउंट रिसीव्ड, अच्छा अच्छा अच्छा, तो जो अमाउंट होगा वो कितना हो जाएगा सर? 7,500 में 3,000 जुड़ेगा तो 11,500 है क्या? 11,500, 11,500 है ना भाई, 7,500, ओ नहीं नहीं 10,500 भाई, सॉरी। अच्छा सवाल है, करना इस क्वेश्चन को। नहीं नहीं कोटा पूरा नहीं है, है। अभी हम जिंदा हैं, बस थोड़ा पानी पीना है, ऑक्सीजन चाहिए। हाँ सर नागालैंड आने का कोई प्लानिंग है? अभी के लिए तो नहीं, फिर भी जब जाएंगे तो बताएंगे। मुझे तो काफी पसंद आया असम, बहुत बढ़िया लगा मुझे, तो उस एरिया को जब भी जाना होगा बताएंगे। A man borrowed rupees 10,000 from his friend at the rate of 5% per annum for 3 years at simple interest. Out of the total amount he borrowed, he invested 80% of the amount at the rate of R percent per annum. Very good. On compound interest for 3 years and rest he spent. If after 3 year man still has to pay 852. काफी अच्छा सवाल लग रहा है कि नहीं, मतलब कितना क्या होगा पता नहीं, लेकिन एक अच्छा सवाल मुझे तो फील आ रहा है पढ़ के। जब आप शुरू नहीं कर पाते, एक्चुअली में ट्रेंड है, ह्यूमन टेंडेंसी, जब सवाल को पढ़ के स्टार्टिंग अप्रोच ही क्लिक ना करे सवाल अच्छा है, हाँ या ना? मुझे तो इसीलिए लगा, मैं भी देख लेता हूँ थोड़ा क्वेश्चन को और एक बार। A man borrowed rupees 10,000 from his friend at the rate of 5% per annum for 3 years at simple interest. तो 10,000 रुपयों के ऊपर 5% पर एनम के हिसाब से 3 साल में उसको 15% का इंटरेस्ट लगना चाहिए, यानी कि आप में से कितने लोग राजी होंगे कि 1500 रुपए का इंटरेस्ट तो बनता है। Out of the total amount he borrowed, जो टोटल अमाउंट उसने बोरो किया था उसने इन्वेस्ट किया 80% amount R percent per annum compound interest पे 3 साल के लिए। उसने इन्वेस्ट किया 80%, यानी कि उसने 8,000 रुपए इन्वेस्ट किए, ठीक है सर, वो भी आर परसेंट पर एनम के compound interest के लिए, कितने साल के लिए सर? 3 साल के लिए, ठीक है। और बाकी उसने खर्चा कर दिया, बाकी उसने खर्चा कर दिया मतलब 2000 रुपए तो गए, वो और है नहीं, ठीक है सर, है नहीं। If after 3 year man still has to pay rupees 852, बड़ा कॉन्सेप्चुअल सवाल है, ये आपके हाथ से जा चुका है, तो आपके हाथ जो पैसा आने वाला है वो सिर्फ इसी 8,000 सौ ही आने वाला है। 8,000 रुपयों में से कुछ तो ऐसा आ गया जो कि देने के बाद मुझे और सिर्फ और सिर्फ 852 रुपए और इंटरेस्ट की तरह देने पड़ेंगे। He has to pay 852 as interest to his friend. तो आर का मान बताओ। सबसे पहले सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं सर, कहूं? मैंने कहा कहो सर। आपका अगर 10,000 जो मैंने लिया था उस पर 1500 का इंटरेस्ट बनता है, और 1500 के इंटरेस्ट में से अगर मुझे 852 का इंटरेस्ट देना वापस है, मतलब बाकी है, तो मतलब यहां से मैंने बाकी इंटरेस्ट का इंतजाम कर लिया है। मैंने कहा बाकी इंटरेस्ट का इंतजाम मतलब कितना होता है सर? ये होता है 48,900, और सर 648 का इंतजाम मैंने कर लिया है। यही नहीं, 648 के साथ इस 10,000 का इंटरेस्ट भी, 10,000 रुपए भी मैंने आपके कर लिए हैं इकट्ठे, इसीलिए सिर्फ मुझे और बाकी 852 ही देना है। तो मैंने 10,000 प्लस 648 यानी कि 10,648 इकट्ठे कर लिए, जो मुझे लग रहा है। अगर 8,000 रुपए तीन साल में 10648 का बन जा रहा है, तो इंटरेस्ट कितना का चल रहा होगा आर? ये तो 8000 था, अच्छा था, क्यूब है, ये तो किसी का क्यूब नहीं है। चलो आठ में काटो तो क्यूब बन जाएगा शायद। आठ में काटोगे तो आठ एकम छब्बीस यानी कि तीन, और ये आपके पास चौबीस यानी कि तीन, हाँ बन गया। तो सर हजार से तेरह इकतीस बनना, वो भी तीन साल के बाद, मतलब हर साल पैसा दस से ग्यारह होना, आज पढ़ाया था। और हर साल पैसा अगर दस से ग्यारह हो रहा है तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो एक का चल रहा है दस के ऊपर, यानी कि दस परसेंट का आपका आर है, और दस परसेंट यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का बिल्कुल सटीक उत्तर है। कर सकते हो। और एक बार मैं इस क्वेश्चन को दिखा देना चाहूंगा बिल्कुल। आपने उधार कितना लिया? दस हजार। कितने परसेंट से? पांच परसेंट। कितने साल के लिए? तीन साल। कितना परसेंट का इंटरेस्ट? पंद्रह परसेंट। दस हजार का पंद्रह परसेंट पंद्रह सौ। क्या किया? अस्सी परसेंट को compound interest पे चढ़ाया। कितने परसेंट में? आठ परसेंट में। कितने साल के लिए? तीन साल के लिए। बाकी दो हजार रुपए खा गए। तीन साल के बाद सब कुछ होने के बाद आप फिर भी ओ कर रहे हो। इसमें ज्यादा अच्छा वर्ड होना चाहिए, ही स्टिल ओज, हाँ ना, he still has to pay 852 as interest. As interest ना करके he still has to pay 852 अगर करता तो भी अच्छा होता। एज इंटरेस्ट करने से थोड़ा कंफ्यूजन लैंग्वेज में हो जाता है, या फिर ओज 852 मोर ऐसा करके लिखना चाहिए था। वो 2000 तो मैं खा गया, वो तो अभी वापस नहीं आएगा। तो जो भी पैसे मुझे इकट्ठे करने हैं इसी 8000 को निवेश करके ही करने हैं। कितना पैसा मुझे इकट्ठे करने हैं? इतना पैसा कि आठ सौ बावन रुपए मुझे फिर भी देना पड़ जाए। 1500 का इंटरेस्ट मुझे देना था, तो बाकी सब 852 को छोड़ के 648 का इंतजाम मैंने कर दिया है। 648 का इंटरेस्ट का इंतजाम करने के साथ उसको जब देने जाऊंगा तो 10,000 का भी मैंने हिसाब लगा ही लिया होगा। तो 10,000 और 648 मैंने 10,648 इसी 8,000 में से इकट्ठे कर लिए हैं, जिसके चलते मुझे और 852 का इंटरेस्ट बस पे करना है। तो यही 8000 को जब आर परसेंट में तीन साल के लिए चलाया जाता है, इतने का अमाउंट बनता है, तो रेट कितना चल रहा है? सर मैंने 8000 लिखा, मैंने ये लिखा, तीन साल मतलब क्यूब होगा, इसका क्यूब रूट जब मैं करने गया तो ये 10,648 किसी का क्यूब दिख नहीं रहा था, आठ से कटिंग के बाद दिख गया हजार और तेरह इकतीस यानी कि दस का क्यूब, और ये आपके पास ये का, तो ओह ये 22 का क्यूब है क्या? आप बोल रहे थे बीच में कमेंट, अच्छा ये 20, मुझे तो 15 तक का क्यूब याद है, मैंने तो आपके साथ कन्फेस किया हुआ है भाई, ठीक है। अच्छा ये 22 मुझे नहीं पता एक्चुअली सही में, ऑनेस्टली। चलो आगे बढ़े, और अभी आपके सामने 80-20 हो चुका है। क्या हो चुका है? 80-20। 80-20 का मतलब समझ रहे हो सर क्या? पांच ऑप्शन में से सिर्फ एक ही दिख रहा है, आधे बच्चे तो सी के साथ चले भी गए होंगे, ठीक है, आधे बच्चे तो सी के साथ चले भी गए होंगे। ये एक आध क्वेश्चन का ये प्रॉब्लम है।
स्टार्ट करें। <clears throat> Rahul invest rupees 2000 in scheme A which offers simple interest at the rate of 12% per annum, and he also invests rupees 6000 in scheme B which offers compound interest at the condition that the interest rate will double after every year. The rate of interest for first year is 10% per annum. What is the difference between the interest amount received by Rahul after 2 years from scheme A and B? छोड़ दो ये ऑप्शंस वगैरह सब छोड़ दो। मैं आपको जो कह रहा हूं बड़े शांति से सुनिएगा। राहुल ने स्कीम ए में कितना इन्वेस्ट किया? स्कीम ए में कितना इन्वेस्ट किया सर? स्कीम ए में उसने 2000 रुपए इन्वेस्ट किए और जो कि ऑफर करता है simple interest at the rate of 12% per annum. और वहां पे उसने इन्वेस्ट किया कितने साल के लिए? दो साल। दो साल में डिफरेंस चाहिए ना, तो जब आप 12% के हिसाब से simple interest में दो साल के लिए इन्वेस्ट करते हो तो इसी का 24% आपको इंटरेस्ट मिलता है। इसका 24% कितना है सर? परसेंटेज के साथ दो जीरो काटा सर, ये 480 का इंटरेस्ट बना। मैंने कहा सर आपको पता है उसने स्कीम बी में 6000 रुपए इन्वेस्ट किए। मैंने कहा सर आपको पता है ये जो 6000 रुपए उसने इन्वेस्ट किए स्कीम बी में, एक ऐसा कंडीशन में इन्वेस्ट किया कि जो वो इंटरेस्ट है ना रेट, वो डबल होगा हर साल, और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट पहले साल के लिए वो 10%। भाई मेरा कुछ नहीं है, साल तो शुरू होने से पहले ही खत्म हो गया, दो साल मतलब पहले साल का 10%, अगले साल का डबल यानी कि 20%। अब सिंपल होता तो 10 और 20 को जोड़ के 30% बोल देता, बट कंपाउंड मतलब पहले 10 मिलने के ऊपर और एक 20% अभी मिलेगा। तो 10 के ऊपर 20 का जब मैं सक्सेसिव लगाऊंगा तो 10, 20, 32 मुझे दिख रहा है, बट आपके लिए जब मैं इस चीज को करूंगा तो ये 30 और ये 2, 32% का इंटरेस्ट आपको इस स्कीम में मिलेगा। सर इसका जो 32% है वो 192 और उसमें एक जीरो इतना होगा। मैंने कहा सर, उसने कहा what is the difference from the interest amount received in 2 years, इन दोनों इंटरेस्ट के बीच का डिफरेंस कितना है सर? ये 40, तो ये हो जाएगा आपके पास 520 और ये आपके पास 1440। आप में से किसी का आंसर अगर 1440 आया होगा तो कितना है? वही इस सवाल का सही उत्तर है। वो कहीं एक एडजस्ट कर दो, ऑप्शन नंबर ए पे 1440 लिख के खुद टिक कर दो, खुश हो जाओ। अगला सवाल, ड्रॉप योर पेन्स, ये उसी का एप्लीकेशन है। अरुण ने इन्वेस्ट किया 10,000 तीन साल के लिए compound interest में, और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो चल रहा है वो 20% पर एनम का चल रहा है मेरे दोस्त। अगर पहले साल और तीसरे साल इंटरेस्ट कैलकुलेटेड एनुअली साल भर के हिसाब से हुआ और सेकेंड ईयर में इंटरेस्ट जो है वो कैलकुलेट किया गया हाफ ईयरली, तो मुझे बताओ टोटल इंटरेस्ट रिसीव कितना किया गया होगा अरुण के द्वारा तीन सालों में। अब क्या मेथड लगाओगे वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप एबी भी लगाओगे तो सक्सेसिव वाला वो अच्छा है। कैसे अच्छा है मैं आपको बता रहा हूं। नियम कहता है कि आपने दस हजार रुपयों को बीस परसेंट पर एनम के हिसाब से इन्वेस्ट तो किया, लेकिन पहले साल और तीसरे साल ही आपका कंपाउंडेड एनुअली चल रहा है, दूसरे साल तो हाफ ईयरली चल रहा है। हाफ ईयरली मतलब छह महीने में एक बार मिलेगा तो पूरे साल में दो बार मिलेगा, पूरे साल में दो बार मिलेगा तो क्या हर बार बीस बीस मिलेगा? नो, जो सालाना कमिटमेंट है बीस, वो आधा आधा यानी कि दस परसेंट और दस परसेंट मिलेगा। और ये जहां पे एनुअली चल रहा है वहां तो पूरा का पूरा बीस परसेंट और बीस परसेंट का मिलेगा ही मिलेगा। बोलो हाँ या ना? ये क्वेश्चन मैंने बहुत बार आपको करवाया, कॉपी पेस्ट क्वेश्चन, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिलीवर करता है, इसलिए मैं इस नंबर में कुछ छेड़खानी नहीं करता हूं। अब मेरा आपसे एक सिंपल सा सवाल है, आपको पूरे सम पे एक बीस परसेंट, एक दस परसेंट, एक दस परसेंट, एक बीस परसेंट मिलेगा, तो ओवरऑल कितना परसेंट का इंटरेस्ट अगर मैं आपसे पूछूं तो आप क्या कहोगे? सर आपने जितना रटवाए है दो बीस के वजह से चौवालीस। सर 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 मैंने कहा क्या हो गया भाई, लिखने तो दे। सर कैसे लिख सकते हो? मैंने कहा क्या बीस के ऊपर दस फिर दस फिर बीस ना भाई मैटर नहीं करता आप किसको किसके साथ लेते हो, परसेंटेज चेंज में सीक्वेंस कभी मैटर नहीं करता। इसका जीता जाता प्रमाण कैसे दूं? सौ को अगर मैं पहले बीस परसेंट बढ़ा के फिर पच्चीस परसेंट बढ़ा दूं, और सौ को अगर मैं पहले पच्चीस परसेंट बढ़ा के फिर बीस परसेंट बढ़ा दूं, तो क्या दोनों एंड वैल्यू सेम होंगे? मेरा एक सवाल का उत्तर दो, क्या दोनों सेम होंगे? पहले बीस परसेंट बढ़ा फिर पच्चीस, पहले पच्चीस फिर बीस, क्या दोनों वैल्यू सेम होंगे? कमेंट मी, क्या दोनों वैल्यू सेम होंगे? जल्दी बताओ रे, कोई भी ना नहीं है। चलो ये हमेशा सेम रहेगा, क्यों? क्योंकि सौ का बीस परसेंट बढ़ा के एक सौ बीस, एक सौ बीस का पच्चीस परसेंट, एक चौथाई इसका तीस होता है, तीस बढ़ने के बाद एक सौ पचास, एक सौ का पच्चीस परसेंट एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस का बीस परसेंट यानी कि एक बटा पांच जब करोगे तो वो कितना हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस जुड़ेगा तो एक सौ पचास। मतलब कभी भी यहां पे भी परसेंटेज चेंज पचास परसेंट का ही आया और यहां पे भी परसेंटेज चेंज पचास परसेंट का आया। क्या सीक्वेंस मैटर करता है परसेंटेज चेंज में? नहीं। अगर आपका परसेंटेज चेंज में सीक्वेंस मैटर नहीं करता तो जहां से जो लगाना लगाओ। दो बीस का कितना बनता है सर? दो बीस का तो चौवालीस बनता है। मैंने कहा दो दस का कितना बनता है सर? दो दस का तो इक्कीस बनता है। अब चौवालीस के ऊपर इक्कीस लगाओगे तो क्या ऐसे लगाओगे? बट यहां पे थोड़ा लास्ट में गंदा हो गया, जैसे कि इतना भी गंदा नहीं है। आठ सौ अस्सी और चौवालीस जब कर दोगे तो नाइन पॉइंट टू फोर हो जाएगा, और चौवालीस प्लस इक्कीस सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव प्लस नाइन हो जाएगा seventy four point two four percent का इंटरेस्ट आपको देना पड़ेगा टेन थाउजेंड के ऊपर, जो कि काफी खूबसूरत रिजल्ट यील्ड करेगा। परसेंटेज के साथ दो जीरो, पॉइंट के दो जीरो निकलने के बाद सेवन फोर टू फोर। बट अगर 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 आप इस लास्ट वाले कैलकुलेशन से थोड़ा बचना चाहते हो तो आप एक काम भी कर सकते हो, आपके दिए हुए सम दस हजार को पहले बीस परसेंट पूरा बढ़ा के सिक्स बाई फाइव, फिर छह महीने में दस परसेंट बढ़ा के ग्यारह बटा दस, छह महीने में दस परसेंट बढ़ा के ग्यारह बटा दस, फिर साल में बीस परसेंट बढ़ा के छह बटा पांच करके इस अमाउंट से टेन थाउजेंड को माइनस करके इंटरेस्ट सेवन फोर टू फोर निकाल सकते हो। ये डेफिनेटली इतना हो रहा होगा। डेसिमल से डर नहीं लगता है सर, नन ऑफ दिस लगता है। अरे नन ऑफ दिस था क्या उसमें? मेरा तो आंसर मैच कर गया सर। नहीं, सेवन फोर टू फोर। क्लास सारी रात है क्या? क्लास अभी तो रात जवान है। सेवेंटी फाइव थाउजेंड। इस सवाल का आंसर इतना फास्ट कैसे आ गया? कुछ नहीं है क्या सवाल में? चलो। Shivam invested rupees X in a scheme offering 20% per annum at compound interest compounded annually for 3 years. If the interest earned in the third particular third year, particular particular third year के लिए आप क्या कर सकते हो? इस जगह पे बहुत से बच्चे ट्री के पास जाना चाहते होंगे, बट मेरे दोस्त जब परसेंटेज ही इतना ब्यूटीफुल हो 20 और साल मैक्सिमम दे रहा है 3, मैंने तो हालांकि 4 में भी ईगो लगा के कर दिया था, एक सवाल 4 वाला दिया था आज, तो 3 साल के लिए आप कैसे थर्ड ईयर का क्यों जा रहे हो ट्री यार? सर कैसे? अरे 20% में 2 साल तक 44% का इंटरेस्ट मिलना तय है, तय है। 20% के हिसाब से 3 साल तक 72.8% मिलना तय है, तय है। यहां से यहां जो एक्स्ट्रा आया होगा 0.8 और 852 और ये 28.8, क्या यही तीसरे साल आना ही तय है? सर तय है। तो जो इंटरेस्ट आपका थर्ड ईयर में मिला है वही अगर 28.8% 21600 है तो आपका जो प्रिंसिपल है 100%, क्योंकि आपने एक्स जो इन्वेस्ट किया है वो एक्स ही तो है, तो वो कितना हो जाएगा? सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा कहो। सर पॉइंट हटाया तो एक जीरो आ जाएगा। मैंने कहा सर अगर मैं इसको 36 से काटूं तो ये 8 बार जाएगा और 36 से काटूं तो 6 बार जाएगा, 8 में काटूं तो 8 750 बार, और 100% जो है वो 750 में दो शून्य फॉलोड बाई होने के साथ साथ ऑप्शन नंबर ए 75,000 इस सवाल का सटीक उत्तर बन जाएगा। क्या आज आपको कुछ कुछ कंफर्टेबल फील हो रहा है? सच बताना, कुछ कुछ मेथड्स के साथ मैं आपको रिवाइज प्रॉपरली करवा रहा हूं, जो कि आप सवालों को देखते ही तुरंत आइडिया लगा पा रहे हो कि कौन सा मेथड इसके लिए सही है। यही होता है प्रैक्टिस का सबसे इंपॉर्टेंट चीज, यहां कोई ट्रीज आने की जरूरत नहीं है, यही छोटे छोटे चीजों का आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल, वन ऑफ माय फेवरेट सवाल अगेन। ये सारे सवाल जानना चाहिए आपको, बिल्कुल जानना चाहिए पेपर से पहले। सर ये कित-, अरे कोई पूछ रहा है सर ये कितने साल में कितना हो रहा है, कहीं पे बता रखा है? आज ही बताया है सेशन के स्टार्टिंग में। तुम्हें क्या लगता है जो बाकी बच्चे पिछले दो घंटे से पढ़ रहे हैं और तुम अभी आ जाओगे, दोनों बराबर हो जाओगे कैसे? हाँ, उनका मोमेंटम आ गया है स्टार्टिंग वाले कॉन्सेप्ट सीख के। राहुल ने बोरो किया रुपीज आठ हजार फ्रॉम राज, और वो भी पंद्रह परसेंट पर एनम के कंपाउंड। देखो मैं इसके बहुत से मेथड आपको बता सकता हूं, जब तक आपको क्लियर ना हो तब तक बता सकता हूं, because it's a must know question. Star mark भी मार्क कर सकते हो। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से थ्री स्टार दे रहा हूं, but conceptual point of view से फाइव स्टार नहीं सेवन स्टार दे रहा हूं, ठीक है। राहुल ने बोरो किया आठ हजार रुपए किससे? राज से, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? फिफ्टीन परसेंट पर एनम के compound interest पे। And at the end of first year, पहले साल के एंड में राहुल ने अगेन बोरो किया rupees dash more from Raj on compound interest at the same rate. If at the end of second year Rahul paid total amount of rupees thirteen thousand eight hundred to Raj, Raj completely settle his debt, सारा पैसा चुकाने के लिए, then what will place come in place of question mark? आधे बच्चे तो क्वेश्चन मार्क देख के बोलेंगे सर ये तो मेंस है, क्या ही और कह सकता हूं। सर अगर सच में मैंने आठ हजार रुपए बोरो किए थे, मैंने कहा हाँ हाँ। सर आपको पता है क्या हुआ? मैंने कहा क्या? जब पंद्रह परसेंट पर एनम के हिसाब से लिया गया था तो end of the first year में मेरा कितना बन गया होगा? मैंने कहा आठ हजार का पंद्रह परसेंट बता सकते हो? हाँ सर, दस परसेंट होता है चा-, आठ सौ, पांच परसेंट होता है चार सौ, तो सर बारह सौ रुपए का इंटरेस्ट बना होगा। तो एक साल के बाद मुझे उसको देने चाहिए थे नौ हजार दो सौ चाहिए थे। क्या मैंने दिया? क्या मैंने उल्टा उससे पैसा ले लिया? हाँ। At the end of first year Rahul again borrowed rupees X more from Raj on compound interest at the same rate. तो अब जो मुझे उसको देने थे वो नौ हजार दो सौ तो था, बट ऊपर से मैंने और एक्स बोरो कर दिया, तो यही पूरा पैसा अब उसका मेरे ऊपर है। जब उसका मेरे ऊपर इतना पैसा है तो क्या इसी के ऊपर ही पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट अगले साल लगेगा फिर से? हाँ सर लगेगा। और जानते हो at the end of second year, मतलब अगला साल जब आपका खत्म हुआ तो टोटल पेमेंट कितना करना पड़ा सर? कितना? तेरह हजार आठ सौ। क्या मैं आपसे पूछ सकता हूं कि टोटल पेमेंट जो आपको करना पड़ा होगा वो कैसे करना पड़ा होगा? सर जो मुझे देना है प्लस जो मैंने बोरो किया है एक साल के बाद, उस पूरे पैसों पे पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट लगा के एक सौ पंद्रह परसेंट, जिसको अच्छे वाले ट्वेंटी थ्री बाई ट्वेंटी भी जानते हैं, बट कमजोर दिल वालों के लिए पंद्रह परसेंट बढ़ा के मैंने उसको ये पूरा रिपे किया होगा। और जानते हो यही जो रिपे अमाउंट है वो कितना है सर? कितना? तेरह हजार आठ सौ।
पांच में काटोगे तेईस, पांच में काटोगे बीस, तेईस में काटोगे तो ये हो जाएगा आपके पास छह शून्य शून्य। सर ये हो जाएगा आपके पास बारह हजार। सर कुछ देखा आपने? मैंने कहा क्या सर, नौ हजार दो सौ प्लस एक्स अगर बारह हजार है तो एक्स का मान हो गया आठ सौ और दो, दो हजार आठ सौ, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सटीक उत्तर है। दो हजार आठ सौ इस सवाल का बेहतरीन सही उत्तर है। क्या आप इस चीज को कर सकते हो बड़े आराम से, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। इसको अगर आप कॉन्सेप्चुअली एक और तरीके से जाओगे तो वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूं। बताओ सर। अब देखो सेकेंड ईयर पे, सेकेंड ईयर पे मैंने अपना फर्स्ट ईयर के एंड में, नहीं और नहीं समझाऊंगा आपको, एक ही मेथड क्लियर है, मैं एक बार उसको ही रिपीट कर देता हूं कि सर मैंने लिया था आठ हजार, मैंने कहा एक साल के बाद इसका पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट जो कि बारह सौ रुपए है वो जुड़ के पैसा नौ हजार दो सौ बन गया होगा। मैंने कहा मैंने ऊपर से ले लिया और एक्स, अब इसी के ऊपर पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट अगले साल देके इसका पंद्रह परसेंट बढ़ा के एक सौ पंद्रह परसेंट पूरा का पूरा चुका दूंगा, जो कि है तेरह हजार आठ सौ। इसी से मैंने सॉल्व किया तो एक्स का मान कितना आ गया आपके पास अट्ठाईस सौ। और भी तरीके हैं बट अभी मैं आपको और जैम नहीं करना चाहता, पजल्ड अप नहीं करना चाहता, ठीक है। फिर भी मन नहीं मानता, एक बार बता ही देता हूं। जो पूरा पैसा लिए थे उसको बीच में कहीं कुछ रिपे वगैरह किए थे क्या? नहीं ना। तो पंद्रह परसेंट के हिसाब से दो साल में मैंने आज ही आपको रटवाया है कि आपको बत्तीस दशमलव दो पांच प्रतिशत का इंटरेस्ट देना पड़ा होगा। बत्तीस दशमलव दो पांच परसेंट जो है सर परसेंटेज के साथ दो जीरो काटा, भाई ये बहुत गंदा है। ये कितना आ रहा है एक बार कमेंट करना। पॉइंट तो एक को ले लेगा तो ये इतना पॉइंट फाइव है, चलो मैं ही करता हूं। तीन हजार का आठ गुना आपके पास होता है चौबीस, तीन हजार या तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ का आठ गुना चौबीस सौ, फिर बाईस का आठ गुना नहीं, दो सौ का आठ गुना एक सौ साठ, फिर ढाई का आठ गुना, हाँ ये कर सकता हूं मैं बीस रुपए। तो सर पच्चीस अस्सी रुपए आपका यही पैसा का इंटरेस्ट बना होगा। मैंने कहा आठ हजार में पच्चीस बीस अस्सी अगर आप जोड़ दोगे तो टोटल कितना पैसा बन रहा है सर? ये बन रहा है दस हजार पांच सौ अस्सी रुपए। मैंने कहा जो मैंने टोटल चुकाए हैं वो है तेरह हजार आठ सौ रुपए। तेरह हजार आठ सौ रुपए में से पहला जो मैंने लिया था उसके बाद मतलब बदले में मैंने इतना चुकाया होगा, तो बाकी का पैसा जो है यानी कि बीस, ये हो गया छह यानी कि दो आठ, और ये हो गया तीन, ये कहां से आया होगा सर? ये जो मैंने पहले साल के एंड में लिया था वही पैसा है। मैंने कहा जो तुमने पहले साल के एंड में लिया था एक्स, उसके ऊपर तो सिर्फ एक ही पंद्रह परसेंट दे के उसी का एक सौ पंद्रह परसेंट तुमने दिया होगा। मैंने कहा हाँ, ये तीन दो पांच दो सात कुछ कैलकुलेशन मैंने मिस्टेक किया है।
कुछ कैलकुलेशन मैंने मिस्टेक किया है क्या? नहीं तो? तो अगर मैं इसको कैंसिल करूं तो 115 में अगर मैं डायरेक्ट कैंसिल करूंगा तो 115 दो बार कितना होता है? तीन बार, तीन बार नहीं जाएगा, दो बार जाएगा, या फिर 23 से कैंसिल करो, 23 पंजे 23 में जाएगा एक बार और ये 92 यानी कि 40, और 5 में काटोगे तो 28 और ये 100, एक्स का मान 2800 यहां से भी आ सकता है। क्या दोनों मेथड्स क्लियर है? क्या दोनों मेथड्स क्लियर है? अब इस सवाल के पास आओ, इसका आंसर भी कर दिए क्या एक बार बताना। कितना आया? यस क्लियर, सही है। Raju invested rupees X in a scheme for 2 years which offered simple interest at the rate of 18% per annum, and Shyam invested rupees X plus 2500 in another scheme for same period of time on compound interest at the rate of 30% per annum. If both got total interest of 6,450, find. अरे ये तो किए ना आज, मुझे ऐसा फील आ रहा है एलिगेशन के बाद तुरंत तुरंत मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे एलिगेशन नहीं लगा सकते हो, तो ये किए हैं, ये हो गया। हाँ, कॉन्सेप्चुअल मैटर में अगेन 5 स्टार 7 स्टार, ज्यादा ही तारा हो गया क्या? 7 कॉन्सेप्ट मैटर में। An amount is invested at simple interest for 3 years at the rate of 5% per annum. Simple interest received on that amount is rupees 180. If the same amount is invested for 2 years at 10% per annum compound interest for first year and R percent compound of interest for second year, and total compound interest received in 2 years is rupees 318, find the value of R. बहुत खूबसूरत सवाल है सर। एक अमाउंट है जिसको हमने इन्वेस्ट किया simple interest में 3 साल के लिए 5% के हिसाब से, और जो simple interest रिसीव हुआ वो 180 का है। 5% के हिसाब से 3 साल में जो इंटरेस्ट हमें मिला होगा वो 15% का होगा, और 15% अगर इंटरेस्ट 180 रुपए है तो 100% का जो सम है वो 1200 हुआ होगा। क्या ये पहला स्टेप क्लियर? हाँ sir. The same amount is invested for 2 years, इसी 1200 रुपए को मैं 2 साल के लिए इन्वेस्ट कर रहा हूं, लेकिन कोई particular fixed rate of interest है, जैसे कि मैं ये भी लगा सकूं 10% हो तो 21, 20 हो तो 44। नो सर, मैंने कहा क्या 10% का इंटरेस्ट पहले साल का और दूसरे साल आपने भी क्वेश्चन चेंज किया था, लेकिन यहां पे तो उसने पूरा गायब ही कर दिया, उसने कहा आर परसेंट का है, और वो कह रहा है कि जो टोटल compound interest रिसीव किया गया है वो 318 रुपयों का है, तो आर का मान बताओ। सर मुझे एक चीज दिख रहा है, पता नहीं आपको दिखाया नहीं, मैंने कहा बताओ।
सर बारह सौ रुपए, ये पूरा कॉन्सेप्ट है compound interest का। बारह सौ रुपए अगर मैंने सच में इन्वेस्ट किया जहां पहला साल दस परसेंट चल रहा है तो हंड्रेड परसेंट कंफर्म कि बारह सौ का दस परसेंट एक सौ बीस रुपए का इंटरेस्ट तो मुझे पहले साल देना पड़ा होगा, और एक सौ बीस का इंटरेस्ट लग के मेरा जो अमाउंट है वो तेरह सौ बीस रुपए का बन गया होगा। मैंने कहा सर आपसे एक बात कहूं, मैंने कहा क्या? सर ये अगले साल का जो इंटरेस्ट है ना वो मुझे मालूम है। मैंने कहा कैसे? सर आपको क्या पता, दो साल का जो compound interest है वो तीन सौ अठारह रुपए है ना। मैंने कहा उसमें से पहले साल अगर एक सौ बीस रुपए का compound interest बन रहा है तो अगले साल बाकी यानी कि अट्ठासी, एक सौ अठासी का इंटरेस्ट बना होगा। मैंने कहा सर आपको पता है ये जो एक सौ अठासी का इंटरेस्ट दे रहे हो compound interest के डेफिनेशन के हिसाब से वो तो इसी अमाउंट के ऊपर दे रहे हो, तो जो आर परसेंट है वो कैसे निकलेगा पता है? मैंने कहा कैसे? एक सौ अठासी का इंटरेस्ट दिए गए अमाउंट जिसके ऊपर यह इंटरेस्ट लग रहा है उसका जितना प्रतिशत है, ये तो ग्यारह में नहीं जा रहा, नौ आठ क्या हो गया एक सौ अट्ठानवे। भाई यहां पे भी गड़बड़ कर दिया हूं मैं, चलो भाई ऐसे मिटेगा नहीं, पूरा बक्सा हटा देना पड़ेगा। तो ये आपके पास हो गया एक सौ अट्ठानवे। तो सर ये एक सौ अट्ठानवे नौ नौ, हाँ अब ग्यारह में जा रहा है, ग्यारह में जाएगा एक और आठ, ग्यारह में जाएगा बारह, छह में काटोगे दो, छह में काटोगे तीन, दो में काटोगे पांच। क्या आप सभी को पंद्रह परसेंट दिखा या सिर्फ मुझे ही दिखा? ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सही उत्तर। क्या आप सभी को पंद्रह परसेंट दिखा कि सर पहले साल तो ये है, दूसरे साल तो ये है, तो यही वाला आपके पास जो टोटल है वो ऑप्शन नंबर ए फिफ्टीन परसेंट इस सवाल का सटीक उत्तर है। क्लियर है? बड़ा खूबसूरत सा सवाल था, बड़े खूबसूरत तरीके से हमने इसको किया। आगे बढ़े, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कैटेगरी है जो एक्स और एक्स करके देता है। Suraj invested rupees X in scheme A which offers simple interest at the rate of thirteen percent annum for five years. He also invested X plus eight hundred in scheme B which offers simple interest at the rate of fifteen percent. ये तो दोनों सिंपल हो गए। If the interest received from him in scheme A is rupees eighty less than scheme B, then find the sum invested. ना, ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को होमवर्क पे दे रहा हूं। यहाँ पे दोनों ही दोनों सिंपल में है, तो उम्मीद करता हूं आप लोग अपना थोड़ा सा एफर्ट तो दोगे ही दोगे, ठीक है, अपना थोड़ा सा एफर्ट दोगे ही दोगे, पक्का। आगे बढ़े। Rakesh invest rupees twenty thousand in scheme A and scheme B. Okay, if scheme A offers twenty percent compound interest for two years and scheme B offers fifteen percent simple interest for the same years, if the difference between the interest received by scheme. ऐसे कॉन्सेप्चुअली देखा जाए तो कुछ हाई लेवल का कॉन्सेप्ट नहीं है, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू में five star question direct ditto आ सकता है आपको पेपर में। राकेश ने इन्वेस्ट किया बीस हजार रुपए स्कीम ए में और स्कीम बी में, ए और बी में ईच नहीं कहा गया तो दोनों के जगह टोटल आपका बीस हजार है।
स्कीम ए में 20% के इंटरेस्ट के हिसाब से दो साल चल रहा है, यानी कि 44% का इंटरेस्ट मिला होगा। और स्कीम बी में 15% के हिसाब से सेम साल यानी कि दो साल में 30% का इंटरेस्ट मिला होगा। उसने कहा जो डिफरेंस बिटवीन इंटरेस्ट रिसीव किया गया है scheme A to scheme B में है वो चौदह सौ रुपए का है। अब कहां पे ज्यादा है कहां पे कम ये तो हमें पता नहीं है। मैं ये मान के चलता हूं कि compound interest में 44% ज्यादा है तो वो वाला अगर ज्यादा होगा तो आपको अगर स्कीम बी वाला पैसा चाहिए तो क्या मैं कह सकता हूं कि स्कीम बी में मैंने एक्स रुपए लगाए हैं तो स्कीम ए में बाकी लगाए होंगे, बाकी मतलब बीस हजार में से एक्स अगर इधर है तो बीस हजार माइनस एक्स इधर होंगे। हाँ सर, बीस हजार माइनस एक्स का चौवालीस परसेंट और एक्स का तीस परसेंट के बीच का अंतर डिफरेंस चौदह सौ रुपए है, यही है ना सर। बीस हजार का चौवालीस परसेंट कितना है पता है? मैंने कहा कितना, परसेंटेज से दो जीरो काटोगे सर, आठ आठ शून्य शून्य आठ हजार आठ सौ। और एक्स का तीस परसेंट और यहां पे माइनस में एक्स का चौवालीस परसेंट, ये कितना होता है पता है? मैंने कहा कितना होता है सर, ये होता है माइनस में एक्स का चौदह परसेंट। मैंने कहा बात तो सही है, अरे एक्स का चौवालीस परसेंट माइनस होगा ना एक्स, ओ हो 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 मैंने ये वाला बढ़ा लिया था ना, तो इसको इसको माइनस करेंगे। अगर मैं इसको इसको माइनस करूंगा तो ये भी माइनस है ये भी माइनस है, तो दोनों माइनस तो प्लस हो जाएंगे, और अगर प्लस हो जाएंगे तो x का ये तो कंट्रोवर्शियल हो जाएगा। अभी तक मुझे आइडिया नहीं लग रहा है, चलो देख लेते हैं। तो x का ये कितना परसेंट आ रहा है सर, ये आ रहा है आपके पास, भाई उसको बताना चाहिए था कौन सा ज्यादा है कौन सा कम है, ऐसे में मैं कैसे जाऊंगा, कौन सा ज्यादा आपको बताओ ना एक बार, उल्टा आपने किया उसको एक बार बताओ कौन सा, उसको बताना चाहिए था, डिफरेंस ना देके उसको मोर लेस कहना चाहिए था। Compound interest ज्यादा होगा, चलो अगर सच में compound interest ज्यादा है तो इससे इसको जब मैं माइनस करूंगा, माइनस चौवालीस परसेंट और माइनस तीस परसेंट, माइनस में एक्स का चौहत्तर परसेंट बना देगा। इधर आएगा तो एक्स का जो चौहत्तर परसेंट है वो चौदह सौ इधर जाके माइनस होगा, तो ये हाँ हो रहा है, हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है। तो चौहत्तर परसेंट अगर चौहत्तर सौ है तो एक्स का एक एक परसेंट सौ है, तो अगर एक्स का एक एक परसेंट सौ है तो आपको जो पूरा का पूरा एक्स चाहिए हंड्रेड परसेंट ऑफ एक्स, वो आपके पास हो जाएगा टेन थाउजेंड, और वो जब आपके पास टेन थाउजेंड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का सही उत्तर है। ठीक है, चले, दोनों में बराबर था, चलो दोनों में बराबर पैसा लगा हुआ था। अगर दोनों में बराबर पैसा लगा है तो जहां चौवालीस परसेंट का इंटरेस्ट है वो ज्यादा है, तो हमारा लक अच्छा हो गया, लेकिन उसको बताना चाहिए।
सर गुरु पूर्णिमा के हार्दिक शुभकामनाएं, thank you so much, God bless you यार। <clears throat> ये काफी मजेदार सवाल है। A person lent out a certain sum on simple interest and the same sum on compound interest at a certain rate of interest per annum. He noticed that the ratio between the difference of compound interest and simple interest in 3 years and 2 years is respectively twenty-five is to eight. The rate of interest is, उसने क्या देखा पता है सर? क्या उसने देखा? जो सिंपल compound interest का डिफरेंस आ रहा है 3 साल में, difference between SI and CI 3 साल में, और difference between SI and CI, question का लैंग्वेज अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। 3 साल में जो सिंपल कंपाउंड का डिफरेंस है और 2 साल में जो सिंपल कंपाउंड का डिफरेंस है, उन दोनों के बीच का जो रेशियो है वो पच्चीस अनुपात आठ का है, वो पच्चीस अनुपात आठ का है। The rate of interest is कितना? सर अगर मैंने एक सर्टेन सम को अगर एक सर्टेन रेट ऑफ इंटरेस्ट में लगाया है तो सर जो डिफरेंस 3 साल के लिए होगा वो कैसे निकालते हैं पता है? मैंने कहा कैसे सर? आज ही आपने फॉर्मूला दिया था। मैंने कहा कैसे सर? आपने कहा था P R square 300 plus R divided by 100 का क्यूब, ये 3 साल का डिफरेंस है सिंपल कंपाउंड का, और सिंपल कंपाउंड का डिफरेंस 2 साल में सर आपने कहा था पी आर बाई 100 का होल स्क्वायर, और यही जो है पच्चीस अनुपात आठ है। तो पहले तो 2 क्वेश्चन में मैंने इनका डेमो दिखा रखा है इंपॉर्टेंट। अब अगर क्वेश्चन का टाइप चेंज होकर ये भी आ गया तो भी ये फॉर्मूला कितना हेल्प आपको करेगा आप देखना। अगर आप प्रिंसिपल को प्रिंसिपल के साथ काट दोगे, आर स्क्वायर को इसके आर स्क्वायर के साथ काट दोगे, और 100 का स्क्वायर को जब मैं 100 के क्यूब के साथ कैंसिल करूंगा तो नीचे 100 आ जाएगा, तो 300 प्लस आर बाई सौ इज इक्वल टू पच्चीस बटा आठ। हालांकि बीइंग एन एजुकेटर मुझे ये आपको शोभा नहीं दे रहा, लेकिन आप इसको भी अगर रट लोगे तो ये स्टेप भी आपको लिखना नहीं पड़ेगा, बिकॉज इसका फाइनल कंक्लूजन हमेशा यहीं पे आके एंड होगा। तो सर अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो 8 इधर आ जाएगा, तो 2400 प्लस आठ आर इज इक्वल टू पच्चीस सौ। अगर आठ आर का मान 100 है तो आर का मान जो होगा वो साढ़े बारह परसेंट होगा, और साढ़े बारह परसेंट ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सटीक उत्तर है। क्लियर? तो अगर आपको ये वाला चीज डायरेक्ट याद है तो भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो। हालांकि ये एसएससी का एक बहुत ज्यादा फेवरेट सवाल है, बैंक में आपको देखने के चांसेस बहुत रेयर है। एसएससी में एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। तो बच्चों को ये चीज रटा होता है, बच्चों को सिर्फ फॉर्मूला ही नहीं बल्कि उनको ये रेशियो भी रटे हुए रहते हैं कि 25 8 के रेशियो में साढ़े बारह होता है, किस किस रेशियो में क्या क्या होता है, तो उनका अलग ही चलता है।
ये क्वेश्चन हमारे सामने, देखते हैं इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा। क्वेश्चन पढ़ो, बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है। A man invested rupees Q in scheme Z at the rate of 10% per annum compound interest compounded annually for 2 years. Man invested total amount received from scheme Z in another scheme K at the rate of 12% per annum simple interest 2 years. Find the interest received from scheme K is what percent? Hmm. ये रुपीस क्यू को क्यू ना लेके यहाँ पे तो आपको परसेंटेज में पूछा है तो आप 100 पार्ट ले लो कि हमने स्कीम Z में 100 पार्ट निवेश किया है। 10% पर एनम के हिसाब से 2 साल में हमें Compound Interest 21% का मिला होगा, यानी कि 21 पार्ट का इंटरेस्ट मिलके आपका पैसा 121 पार्ट का हो गया होगा। Man invested the total amount received from scheme Z, ये पूरा अमाउंट 121 को एक दूसरे स्कीम के में जहां पे 12% रेट ऑफ इंटरेस्ट में 2 साल के लिए simple interest चल रहा है, मतलब इसके ऊपर अभी 24% का इंटरेस्ट मिलेगा। उसने कहा जो इंटरेस्ट हम रिसीव कर रहे हैं स्कीम के में, यानी कि सेकंड वाला, वो कितना परसेंट है इंटरेस्ट जो हम रिसीव कर रहे हैं स्कीम जेड में। मैं आपसे कुछ पूछूं सर? पूछो सर। जो हमारा के में इंटरेस्ट होगा वो 121 का 24% होगा, बोलो हाँ या ना, क्योंकि 12% के हिसाब से 2 साल में 24% का इंटरेस्ट मिलता है। यही के का इंटरेस्ट जेड वाले इंटरेस्ट का, यानी कि इस जेड वाले इंटरेस्ट 21 का कितना परसेंट है, यही हमें सवाल में पूछा गया है। बोलो हाँ या ना। अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो ये कितना हो जाएगा सर? अगर मैं इसको, ये तो 7 नीचे रह जा रहा है, कुछ गड़बड़ कर रहा हूं क्या? 138 मेरा तो कट ही नहीं रहा है, आप लोगों का कैसे कट गया? Man invested total amount received from scheme Z 121 in another scheme K 20%, find interest received from scheme K इसका 24% percent of the interest received from scheme Z. ओहो अप्रॉक्स, वही मैं बोल रहा हूँ, ये कट नहीं रहा है तो ये अप्रॉक्स तो लिखना नहीं चाहिए ना, इज अप्रोक्सीमेटली, वही मैं बोल रहा हूँ, मेरा कट नहीं रहा है, मैं क्वेश्चन 3 बार पढ़ चुका हूं। तो सर सबसे पहले परसेंटेज को इस 2 जीरो के साथ उड़ा देते हैं, 3 के साथ काट देते हैं 7 बार और 3 के साथ काट देते हैं 8 बार। सर ये आपके पास 121 का 8 गुना यानी कि 968 डिवाइडेड बाई 7 है। सर 7 14 बार होता है 98, तो 140 से हल्का कम, 138 बिल्कुल सही कहा है, फिर भी हम चेक कर लेते हैं। 7 13 बार जाएगा 91, फिर 58 यानी कि आपके पास 8 बार जाएगा 56, फिर आपके पास 2/7 रह जाएगा और 2/7 कितना होता है 28.56%, तो ऐसे करके ये जाएगा। ऑलमोस्ट आपका नियरेस्ट 138% ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सही उत्तर है। अगला सवाल, What should be the rate of interest such that in 2 years the difference between the ये छोटा सा सवाल है, देखते हैं कितने लोग करते हैं।
हार्डली और 10 मिनट्स क्लास चलाएंगे, उसके बाद बंद करेंगे, ठीक है, पक्का। The class will end at 11:30, चलेगा 11:30 तक कर सकते हो पूरी जोश के साथ, तब तक और 4-5 क्वेश्चन उड़ा देंगे। चलो 40A, और आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है सिंपल कंपाउंड। चलो मेरे कॉल का क्या होगा, थोड़ा डिनर करने के बाद उसको 1 आवर पोस्टपोन करते हैं तो फिर ठीक है। सर क्वेश्चन कह रहा है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होना चाहिए ताकि जो 2 साल में simple interest और compound interest के बीच का डिफरेंस बने ना, वो आपका 16% हो जाए प्रिंसिपल का। मतलब सिंपल है कि अगर आप प्रिंसिपल 100 दोगे तो आपको जो डिफरेंस चाहिए वो 16 का होगा। तो ऐसे केस में रेट कितना होना चाहिए, वही ना। तो सर हमने सुना था कि डिफरेंस जो होता है वो पी आर बाई हंड्रेड का होल स्क्वायर होता है। मैंने कहा सर डिफरेंस आपको चाहिए 16 और प्रिंसिपल जो है वो है 100 और आर बाई हंड्रेड का स्क्वायर होने के साथ साथ ये इतना हो गया सर। मैंने कहा सर 100 100 के साथ कटा, ये 100 जब गुणा हुआ तो आर स्क्वायर का मान सर 1600 हुआ। आर स्क्वायर 1600 तो आर का मान कितना हो गया 40%। ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सटीक उत्तर। अगला सवाल, A certain sum was invested by a person on simple interest at 5% per annum. After 6 months, he again made an investment of the same amount on simple interest at 6% per annum. After a certain period of time, the amount received from both the investment are equal, which is 4600. Find the sum he has invested in each scheme. बहुत ब्यूटीफुल सवाल, बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल सवाल। सर से बात करने के लिए क्या करना होता है? एक स्कैनर होता है, ठीक है, जो कि डायरेक्ट मेरे फोन पे और गूगल पे के साथ कनेक्टेड होता है। आप अगर उस पे अपना मोबाइल का जो कैमरा है डाल के उसमें अगर कुछ धनराशि आपके जितने भी अब अफोर्ड कर सकते हैं अगर डाल दें तो भी हम आपसे बात नहीं करेंगे। सर ऐसा क्यों? अरे हम बात नहीं कर रहे, वो मजाक कर रहे हैं, टेक्स्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। कितना गुरु दक्षिणा जरूर। सर एक सर्टन सम है जिसको इन्वेस्ट किया गया है एक सर्टन पर्सन के द्वारा simple interest में 5% पर एनम। सर 6 महीने के बाद उसने अगेन इन्वेस्ट किया सेम अमाउंट को और 6% पर एनम के हिसाब से, और एक सर्टन टाइम पीरियड के बाद ये देखने के लिए मिला जो अमाउंट रिसीव किया गया है बोथ द इन्वेस्टमेंट वो आपके बराबर है और वो है 4600।
मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूं कि अगर आपने पहले स्कीम में जितना पैसा लगाया था और दूसरे स्कीम में उतना ही पैसा लगाया था, दो साल के बाद अगर आपको बराबर बराबर अमाउंट मिल रहा है तो क्या यह कहना ठीक होगा कि इसी दोनों सालों के बीच में, इसी टाइम फ्रेज के बीच में जो आपको compound interest मिला है वो भी बराबर है? बस हाँ या ना में जवाब दो, मैं और कुछ नहीं सुनना चाहता। अरे अगर तुम भी सौ दे रहे हो, मैं भी सौ दे रहा हूं, तुम्हें भी दो सौ मिल रहे हैं टोटल, मुझे भी दो सौ मिल रहे हैं टोटल, तो जो एक्स्ट्रा सौ सौ है वो भी तो दोनों के लिए बराबर होगा। मतलब अगर दोनों के प्रिंसिपल इन्वेस्टमेंट सेम है और दोनों को एक टाइम फेज के बाद बराबर अमाउंट मिल रहा है, तो जो स्पैन के दौरान उनको compound interest मिला होगा वो भी सेम होगा। पहला स्टेप क्लियर। सर जो भी प्रिंसिपल है, पहले वाले बंदे को पांच परसेंट के हिसाब से टी इयर्स के लिए, मैं टाइम तो नहीं जानता, टी इयर्स के लिए फाइव टी परसेंट का इंटरेस्ट मिलता होगा। मैंने कहा सर दूसरे बंदे को उसी पी प्रिंसिपल, क्योंकि सॉरी वही बंदा छह महीने के बाद उसी प्रिंसिपल को फिर से इन्वेस्ट किया ना, मैंने कहा सर उसी प्रिंसिपल को जो उसने इन्वेस्ट किया ना, लेकिन इस बार उसने छह परसेंट के हिसाब से किया, लेकिन कितने टाइम के लिए किया पता है सर क्या कितने टाइम? अगर पहला बंदा स्टार्टिंग से टी मंथ के लिए है, जैसे पार्टनरशिप में करते हो, तो आपका सेकंड बंदा अगर छह महीने बाद या फिर पहला बंदा अगर छह महीने बाद एक दूसरा इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करता है, तो जो सेकंड वाला टाइम होता है वो पहले वाले टाइम से छह महीना कम। लेकिन हम तो जानते हैं P T R by hundred का नियम तभी फॉलो होता है जब आपका टाइम जो है वो ईयर्स में रहता है। तो जो सेकंड वाला इन्वेस्टमेंट होगा वो छह महीना कम होगा पहले टाइम से, या फिर जिसको आप कह सकते हो हाफ ईयर कम होगा पहले स्कीम से। यानी कि यहां पे अगर टी महीना या फिर टी इयर्स के लिए इन्वेस्ट किया गया है तो यहां पे छह परसेंट के हिसाब से टी में से हाफ साल कम के लिए इन्वेस्ट किया गया होगा। और यही जो इसका इंटरेस्ट और यही जो इसका इंटरेस्ट है, नियम अनुसार मैंने यहां पे आपको बता रखा है कि वो इक्वल है। और सर जब मैंने परसेंटेज को परसेंटेज काटा और पी को पी काटा, तो सर यहां पे five T is equal to sixty और ये आपके पास हो गया आपके पास थ्री माइनस का three. Sir T is equal to three, खत्म? हाँ सर खत्म। अगर T is equal to three तो पांच परसेंट के हिसाब से तीन साल में आपको पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट मिला होगा। सौ परसेंट आपने दिया होगा और पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट मिला तो आप एक सौ पंद्रह परसेंट का अमाउंट निकाल के आए होंगे। एक सौ पंद्रह परसेंट का जो अमाउंट है वो कितना है सर? वो है चार हजार छह सौ। अगर आपका एक सौ पंद्रह परसेंट चार हजार छह सौ है तो सम जो हमने इन्वेस्ट किया है सौ परसेंट वो कितना होगा सर? आपको कुछ दिखा? मैंने कहा क्या एक सौ पंद्रह का चार गुना होता है चार सौ साठ, तो उसका चालीस गुना, तो सौ परसेंट का चालीस गुना ये कितना हो जाएगा सर? ये हो जाएगा चार हजार चालीस।
सही है ना? एक बार बताना। ई। तो यहां पे हम कह सकते हैं नन ऑफ दिस, ई इस सवाल का सही उत्तर है। ठीक है, करेक्ट। चलो ई कर सकते हो। और 5 मिनट से कितना क्वेश्चन करोगे? Kaushik has rupees X plus 500 with him. He invested the sum in scheme A at 40% per annum simple interest for 3 years. He then invested 75% of the amount received from scheme A in scheme B at <laughs> हाँ रे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से। क्यों? क्योंकि यहां पे चेन वेन नहीं लगा सकते, क्योंकि उसने कहा the sum of the interest received by him from both the scheme A and B is 5778, then find the sum Kaushik had initially. बस एक टेक्निक बता रहा हूं आपका, ये पूरा का पूरा सिंपल compound interest का जो चैप्टर है वो एप्लीकेशन है परसेंटेज का। परसेंटेज निकालने के लिए अगर उसमें दो जीरो है तो आसान है, तो हम x ना लेके हमारे अजम्पशन को ये कहेंगे कि हमारा जो स्टार्टिंग था वो 100A प्लस 500 का था। जैसे कि आपको कभी फील ना हो कि x कहीं चला गया है, x को हम कितना ले लेंगे, 100A। ये अप्रोच बहुत इंपॉर्टेंट है, ये रखा गया है क्वेश्चन इसके लिए ताकि आपको सारे सवालों का अप्रोच पता चल सके। इससे क्या आपको कुछ बेनिफिट होगा? हाँ होगा। उसने इन्वेस्ट किया सम को स्कीम ए में, जहां पे 40% के हिसाब से आपको 3 साल के लिए 120% का इंटरेस्ट मिला होगा। बोलो हाँ या ना, इसका 120% का इंटरेस्ट मिला होगा। ठीक है सर। उसने लेकिन इन्वेस्ट किया, सबसे पहले इसका 120% बता सकते हो सर मुझे? मैंने कहा सर 100 का 120% तो 120 ए होता है, मैंने कहा, और 500 का 120% 600, तो ये simple interest आपको मिला होगा, मैंने कहा। उसने इन्वेस्ट किया 75% of the amount received from scheme है। क्या आप मुझे एक बार अमाउंट बता सकते हो? हाँ सर अमाउंट बता सकते हैं। मैंने कहा कितना सर? ये और ये जब जुड़ेंगे तो ये 220 ए और ये आपके पास 1100। इस अमाउंट का तुम कितना परसेंट इन्वेस्ट कर रहे हो सर? 75%, यानी कि 3/4 सर हम इन्वेस्ट कर रहे हैं। ये जो 3/4 आप इन्वेस्ट करोगे स्कीम बी में, वहां पे 20% पर एनम compound interest चल रहा है और आप वहां पे 2 साल के लिए इन्वेस्ट कर रहे हो, यानी कि 20 और 2 44% का इंटरेस्ट यहां पे आपको मिलेगा। इसका 44% का इंटरेस्ट आपको मिलेगा। और वो कह रहा है कि जो दोनों स्कीम में इंटरेस्ट मिल रहे हैं आपको वो टुगेदर सम 5778 है। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा कहो। सर अगर हम 4 को इसके साथ काट दें तो ये 11, मैंने कहा सर 33 और 220 ए का जो मल्टीप्लिकेशन होगा उसमें एक जीरो तो कट ही जाएगा। कुछ और अच्छा मेथड है क्या? मुझे ये अच्छा मेथड नहीं लग रहा है।
इसका इंटरेस्ट और इसको इंटरेस्ट तो जोड़ूंगा, चलो करते हैं और क्या करते हैं। 11 into two, eleven into three, one twenty one into six, seven hundred and twenty six, एक जीरो होता एक ये, तो ये हो जाता पॉइंट सिक्स ए। काफी गंदा है, बहुत गंदा है। ये डबल जीरो डबल जीरो कटेगा, 121 का 3 गुना यानी कि 363। भाई ये कैसे ज्यादा हो गया रे? हम्म, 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 हम्म। ये कैसे ज्यादा हो गया? ये तो 220 है, ये तो 1100 है। मल्टीप्लाई 33 का जब होगा तो दो जीरो दो जीरो काट दिए, 121 का 3 गुना मैंने 363 किया, ठीक है। यहाँ पे 11 इंटू दो, ग्यारह इंटू तीन, सेवन ट्वेंटी सिक्स, ओहो ये सेवन ट्वेंटी सेवेंटी टू पॉइंट सिक्स है सर। अब अगर मैं इन दोनों का इंटरेस्ट का सम कहूं तो आप कहोगे कि सर 192.6 ए प्लस 600 प्लस 363 यानी कि 963, ये जो इंटरेस्ट का सम है वही है 5778। मैंने कहा तो सर ये वाला चीज आपके जब उधर माइनस होगा तो ये 5 1 और ये आपके पास 9 में 8 जोड़ेंगे और ये आपके पास इतना हो जाएगा। मैंने कहा सर 190, भाई ये बहुत गंदा आ रहा है, कैलकुलेटर लगाओ, मैंने कुछ गड़बड़ तो नहीं किया। X प्लस पाँच सौ, ओहो x, ओहो हाँ मेथड तो वही है, अरे हाँ रे वही मैं इसको रखा था उस मेथड के लिए, लेकिन दिमाग में आइडिया नहीं लगा, ये रखा गया था उसीलिए मैंने अप्रोच ऊपर मार्क किया था ना, सॉरी। वही मैं सोचूं इतना गंदा कैसे हो गया, इसको रखा गया था, सॉरी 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 सॉरी, ये वो सवाल है, याद आ गया। आप इस x प्लस पांच सौ को ना इसी को ही 100 कोई वेरिएबल के साथ एसोसिएट कर दो। अब 40% पर एनम के हिसाब से simple interest जब 3 साल मिलेगा तो इसका 120% यानी कि 120 ए का simple interest आपको मिलेगा। तो जो अमाउंट आप लेके आओगे वो कितना होगा, वो 220 ए होगा। एग्री करोगे? क्या आपने पूरे के पूरे 220 ए जो अमाउंट मिला उसको इन्वेस्ट किया? नहीं, उसका 75% यानी कि उसका 3/4 आपने इन्वेस्ट किया। इसका 3/4 जो आपने इन्वेस्ट किया वहां पे 20% के हिसाब से 2 साल, इसका 44% यानी कि ग्यारह बटे पच्चीस का इंटरेस्ट मिला होगा, 44/100 काट दोगे। और ये दोनों जो इंटरेस्ट है इन दोनों का जो सम है वो आपको 578 दिया है। तो सर इसमें जो इंटरेस्ट आ रहा है वो मैं आपको एक बार बता देना चाहता हूं। आप एक और जीरो लगा सकते हो, नहीं तो डेसिमल से डील कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर आप इसको 4 में काटोगे, 4 में तो कटेगा नहीं, एक काम करें एक और जीरो लगा लें, एक और जब मैं जीरो लगा लेता हूं तो ये थाउजेंड हो जाता है, ये बारह सौ हो जाता है, ये आपके पास इतना हो जाता है। इससे फायदा क्या, पच्चीस चौके जो सौ है उसने काटा तो ये बाईस बन गया, ग्यारह और ग्यारह एक सौ इक्कीस और एक छह यानी कि सेवन टू सिक्स ए का इंटरेस्ट यहां पे मिला। दोनों जगह आप जब जोड़ोगे तो जो टोटल इंटरेस्ट है वो नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स ए का आ रहा है और वही जो टोटल इंटरेस्ट है वो फाइव सेवन सेवन एट का है। अब आपने कुछ देखा, नाइनटीन का three times five seven fifty seven, twenty six का थ्री टाइम्स सेवेंटी एट, तो ये आपके पास ए का मान तीन दे रहा है। आपको लेकिन पूछा है कौशिक हेड इनिशियली, इनिशियली मेरे पास x प्लस पांच सौ है जिसके लिए मुझे x चाहिए, या फिर यही वाला ना x प्लस पांच सौ मतलब हंड्रेड है, तो a अगर आपके पास तीन है तो थाउजेंड ए आपके पास कितना हो जाएगा, तीन हजार, ऑप्शन नंबर डी। ऋतिक सर जी ही करवाते थे एक साल पहले तक, क्या कौन सा वाला सर पांच सौ क्यों नहीं, अरे ले सकते हो, पांच सौ लेने से ये कैलकुलेशन, ये कैलकुलेशन थोड़ा एक बिट टफ हो जाता ना, तो सौ हजार ऐसे लोगे तो कैलकुलेशन आपके लिए आसान होगा, ठीक है। अच्छा सवाल था। एक सवाल मैं आपको होमवर्क देके जा रहा हूं, आज के सेशन को प्रीवियस सवाल में ही एंड करते हैं, काफी अच्छा है, प्रीवियस सवाल बहुत अच्छा लेवल का था। तो ये एक सवाल मैंने आप लोगों को होमवर्क पे दिया आज, जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि आपको छोड़ दूंगा इलेवन थर्टी पे, तो ये एक सवाल आप लोगों को मैं होमवर्क दे रहा हूं, ठीक है। तो बस यही कह के आज के सेशन को एंड करता हूं। सेशन कैसा लगा एक बार कमेंट करके बताइएगा, लाइव चैट नहीं कमेंट बॉक्स पे देखता हूं क्या आप लोगों ने हजार लाइक का आंकड़ा पार करवाया है या नहीं। हाँ, हजार लाइक का आपने आंकड़ा पार करवा दिया, उसके लिए शुक्रिया, ठीक है। तो बस great session, thank you so much. तो बाकी जितने लोग जुड़ रहे हो एफर्ट्स को अप्रिशिएट करने के लिए सेशन को लाइक और शेयर करते रहिएगा और कमेंट से कमेंट बॉक्स को भर दीजिएगा, इतना आप सभी से रिक्वेस्ट अच्छा लगता है। Happy Guru Purnima sir, thank you so much, ठीक है, thank you so much, thank you so much, thank you so much, happy Guru Purnima, thank you so much, God bless you. ऐसे ही आप लोग पढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो, मेरे ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ है, ठीक है। आपका जो भी प्रॉब्लम होगा हम आप लोगों के लिए खड़े हैं, टेंशन बिल्कुल ना लो, पढ़ते जाओ, मेहनत करते जाओ, सब कुछ संभव है, ठीक है। लेकिन सेशन को एंड करने के बाद एक कमेंट अगर आप कमेंट बॉक्स पे ड्रॉप कर दें तो अच्छा। अरे क्षितिज भाई, thank you so much, thank you so much, obliged, God bless you यार, थैंक यू सो मच यार, love you, love you, love you, ठीक है। सर ऐप का लिंक पिन करना लाइव चैट में, ऐप का लिंक पिन करेंगे। आज का मॉक टेस्ट दिए एक बार कमेंट करो, आज का मॉक टेस्ट दिए कैसा था एक बार बताना मुझे।
नो। अरे क्यों नो? तुम लोगों के लिए बनाया गया है। नहीं अभी तक दे देना, ठीक है, रात तक दे देना, ठीक है, रात में आराम से देना या फिर मॉर्निंग में देना, ठीक है, आराम से दो, ठीक है। पता ही नहीं था, अरे मैंने बताया था, आप मौका नहीं दे रहे। हाँ बात तो सही है, मैं तो सुबह से क्लास लगा हुआ आज। लेकिन निश्चय का बैच कैसा, क्लास कैसा था एक बार बता देना। आज निश्चय वाला दो दिन, दो दिन निश्चय के गए, दो दिन कैसे थे? पहला दिन तो जबरदस्त था, आज तो मतलब one of the best sessions में से एक मैं खुद कहूंगा। बहुत कुछ आज था नया आपको लिए सीखने के लिए। मैं यूट्यूब पे भी जल्द ही कल से मोस्ट प्रोबेबली स्टार्ट करूंगा, अगर आप लोग सपोर्ट करो तो। अगर आप थोड़े अच्छे तादाद पे जुड़ोगे मेंस के क्लास में तो ही अच्छा लगेगा। तो बस इतना आप सभी से रिक्वेस्ट है <clears throat> कि अगर मैं मेंस के कोई क्लास यूट्यूब पे लूंगा तो प्लीज क्लासेस को थोड़ा इज्जत, थोड़ा रिस्पेक्ट देना, कम से कम <clears throat> रिकॉर्डेड होना क्यों देख लेना, ठीक है। ये तो आप लोग देखोगे, इतना मुझे भरोसा है, ठीक है। तो जल्द ही मैं उसका भी कुछ करता हूं, हंड्रेड परसेंट सपोर्ट। चलो तो ठीक है, सेशन को मैं एंड करता हूं। लाइक कर दीजिएगा और जाते जाते कमेंट बॉक्स पे, लाइव चैट नहीं, कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर दीजिएगा। अच्छा लगता है कि आप लोगों ने एफर्ट्स को, मेहनत को अप्रिशिएट किया, पढ़ने के लिए अच्छा लगता है कि हाँ हमें भी मोटिवेट करने वाला कोई है, ठीक है। मोटिवेशन दो तरफा होना चाहिए। तो बस यही कह के सेशन को एंड कर रहा हूं। Love you all, tata bye, take care, God bless, have a nice day, good night, thank you so much.